Hello dear students, welcome to the EduRudram Success Classes. और आज हम लेकर आए हैं यूनिट फोर का वन शॉट वीडियो, जो कि है इलेक्ट्रिकल मशीन, यानी electrical complete electrical machine unit को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, पूरा करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं electrical machines unit four of the fundamentals of electrical engineering. ठीक है, बेसिकली इसमें चार टॉपिक्स हैं आपके। एक तो है डीसी मशीन्स, जो डीसी जनरेटर है, उसके बाद डीसी मोटर है, उसके बाद इंडक्शन मोटर है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर है और सिंगल फेज इंडक्शन मोटर। तो हम सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल मशीन्स के बारे में, जो कि डीसी मशीन्स की बात हो रही है। इलेक्ट्रिकल मशीन बेसिकली होता क्या है? Electrical machine is an electromechanical energy conversion device, यानी एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल एनर्जी कन्वर्जन डिवाइस होता है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में या मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए यूज होता है, which converts mechanical power into electrical and electrical power into mechanical. ठीक है, पावर या एनर्जी आप कह सकते हैं। ठीक है, when it converts mechanical power, जब ये मैकेनिकल पावर को कन्वर्ट करता है into electrical power, it is known as generator. जब यानी इसको हम क्या कहते हैं, जनरेटर कहते हैं। एज ए जनरेटर इसको हम कहते हैं। जब ये क्या करता है, इलेक्ट मैकेनिकल पावर को किस में कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रिकल पावर में अगर ये कन्वर्ट करे तो उसको हम क्या कहेंगे, जनरेटर कहेंगे। ठीक है, इसी तरह से जब ये इलेक्ट्रिकल पावर को किस में कन्वर्ट करेगा, मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करेगा, तो इसको हम क्या कहेंगे, मोटर कहेंगे। ठीक है, तो दो तरह की मेनली ब्रॉडली अगर हम बात करें, दो तरह की मशीन है। एक जनरेटर जो कि मैकेनिकल पावर को इलेक्ट्रिकल पावर में कन्वर्ट करता है, और दूसरा क्या होता है, मोटर, जो कि इलेक्ट्रिकल पावर को किस में कन्वर्ट करता है, मैकेनिकल पावर में। आपने देखा होगा जो जनरेटर होता है, जनरेटर में क्या करते हैं, जो पावर इनपुट होती है वो मैकेनिकल पावर होती है, यानी उसको हम जो उस ऑपरेट कराते हैं जनरेटर को, वो किसके थ्रू ऑपरेट कराते हैं, जो वहाँ पर जो इंजन लगा होता है, डीजल इंजन वहाँ पर जनरली यूज़ होता है। तो डीजल इंजन क्या करता है, उस जनरेटर को रोटेट कराने के लिए वहाँ पर हम उसमें डीजल डालते हैं उसके अंदर, और उससे हमें मैकेनिकल पावर मिलती है। तो वो जो मैकेनिकल पावर है वो क्या कर रहा है, उस जनरेटर को रोटेट करा रहा है। उसमें ऐसा क्या हो रहा है, वहाँ के जो अंदर की फंक्शनिंग है उसके अंदर जो होती है वो कॉइल लगी रहती है जो मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट होती है, इसकी वजह से हमें इलेक्ट्रिकल आउटपुट मिलता है। ठीक है, तो जनरेटर में इनपुट पर हम क्या दे रहे हैं, मैकेनिकल पावर दे रहे हैं, और आउटपुट पर हमें क्या मिल रहा है, इलेक्ट्रिकल पावर मिल रही है। That is mechanical system is placed at the input, it is the electromechanical energy conversion device, जो कि जनरेटर है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किस में कन्वर्ट कर रहा है, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है, और यहाँ पर हमें इलेक्ट्रिकल सिस्टम यानी इलेक्ट्रिकल आउटपुट मिल रहा है। जो मैकेनिकल पावर होगी दैट इज ओमेगा टी, जो इनपुट हम पावर दे रहे हैं वो किसके इक्वल होती है, ओमेगा इंटू टी के इक्वल। ओमेगा यहाँ पर एंगुलर फ्रीक्वेंसी है और टी यहाँ पर टॉर्क है, टॉर्क ऑफ द रोटेशन. और यहाँ पर इलेक्ट्रिकल सिस्टम में जो आउटपुट पावर होगी दैट इज ई आई।
E is the EMF या आउटपुट जो टर्मिनल वोल्टेज है उसको हम ई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और I is the current, ठीक है। तो ये बेसिक ब्लॉक डायग्राम है जो डीसी जनरेटर या किसी भी जनरेटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब जो बेसिक जो कंस्ट्रक्शन है डीसी जनरेटर का उस पर आते हैं। ये बेसिक आप इसका डायग्राम देख सकते हैं, क्रॉस सेक्शनल डायग्राम है डीसी जनरेटर का। इसका जो आउटर पार्ट है, सबसे जो आउटर मोस्ट पार्ट है, इसको हम योक कहते हैं। ये बेसिकली इसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराता है। इसके, इसको क्या है, यहाँ पर एक इसका बेस है जो पूरे इंटरनल बॉडी का आउटर स्ट्रक्चर है, जो पूरे जो इसका डीसी जनरेटर है उसका क्या है, ये एक आउटर पार्ट है जो इसको मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड कराता है, ठीक है। पूरे सिस्टम को एक मैकेनिकल स्ट्रेंथ यहाँ पर कौन प्रोवाइड करा रहा है, योक। यानी बाकी सारी चीज़ें इस योक के अंदर ही रहेंगी। यानी योक के अंदर जो फील्ड वाइंडिंग्स लगी रहती हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक मैग्नेट का नॉर्थ पोल है, उसी का दूसरा एक साउथ पोल होगा, फिर दूसरी मैग्नेट का एक नॉर्थ पोल है और फिर उसी का साउथ पोल होगा। यानी एक मैग्नेट का नॉर्थ पोल और फिर दूसरा साउथ पोल होगा, फिर दूसरी मैग्नेट का नॉर्थ पोल और फिर क्या होगा, साउथ पोल। तो ये नंबर ऑफ पोल्स यहाँ पर इसमें फोर दिखाए गए हैं, किसी मशीन में ये सिक्स भी हो सकते हैं, किसी में एट भी हो सकते हैं, है ना। तो नंबर ऑफ पोल्स जो होंगे वो इवन नंबर्स में ही रहेंगे, क्योंकि एक नॉर्थ पोल रहेगा तो दूसरा ऑब्वियस है वहाँ पर साउथ पोल भी रहेगा। तो ऐसा नहीं कि नंबर ऑफ पोल्स फाइव हो जाए या सेवन हो जाए, ऐसा नहीं है। या तो टू रहेंगे या फोर रहेंगे, सिक्स रहेंगे या एट रहेंगे, इवन नंबर्स में नंबर ऑफ पोल्स रहेंगे। तो नंबर ऑफ पोल्स का काम क्या है, यहाँ पर जो पोल्स है यहाँ पर वो फील्ड, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने के लिए हम पोल्स को यूज़ करते हैं। अब ये पोल्स मैग्नेटिक फील्ड कैसे यूज़ करते हैं, या तो यहाँ परमानेंट मैग्नेट लगा ली जाए, या तो यहाँ पर परमानेंट मैग्नेट लगा ली जाए, या फिर यहाँ पर कॉइल की हेल्प से हम क्या करते हैं, फील्ड वाइंडिंग यहाँ पर कर देते हैं, जिसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाती है, ठीक है। तो उसको आगे देखेंगे जो इसकी फंक्शनिंग है, वर्किंग है, वो किस तरह से है। अभी फ़िलहाल हम कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं। तो कंस्ट्रक्शन में जो आउटर पार्ट है that is योक, जो इसको मैकेनिकल स्ट्रेंथ पूरे स्ट्रक्चर को प्रोवाइड कराता है। उसके बाद आ जाता है फील्ड वाइंडिंग। फील्ड वाइंडिंग या इसको आप पोल कह सकते हैं, पोल के ऊपर फील्ड वाइंडिंग होती है। ये क्या है, पोल। तो पोल यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर प्रोवाइड कराता है इस पूरे जो डीसी जनरेटर का सिस्टम है इसके अंदर। इसके ऊपर जो वाइंडिंग रहती है उसको हम फील्ड वाइंडिंग कराएँ। ये जो वाइंडिंग यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है बेसिकली इस तरह से वाइंडिंग रहती है, जो फील्ड वाइंडिंग जिसको हम कहते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो वाइंडिंग है ये इस तरह से यहाँ पर ऐसे रहती है, लिपटी रहती है हर एक पोल के ऊपर, जिसकी वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है। इस फील्ड वाइंडिंग पर क्या होता है, ये फील्ड वाइंडिंग एक कंडक्टर जो है इस मेटेलिक पार्ट पर हम क्या लगा कर देते हैं, जो मेटेलिक स्ट्रक्चर है, जो पोल कहलाता है, उस पर क्या होता है, एक मेटेलिक कंडक्टर जिसमें करंट फ्लो कराते हैं, तो यहाँ पर एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाती है। इसको हम क्या कहते हैं, फील्ड वाइंडिंग कहते हैं, ठीक है। ये इसका स्टेटर पार्ट भी कहलाता है। बेसिकली जो जनरेटर होता है या कोई मोटर होता है उसमें दो चीज़ें होती हैं, एक रोटेटर, एक रोटर होता है और दूसरा क्या होता है, स्टेटर।
तो ये इसका स्टेटर पार्ट है और दूसरा क्या है, इसका रोटर पार्ट है। जो रोटेटिंग पार्ट होता है उसको हम क्या कहते हैं, रोटर कहते हैं, ठीक है। एक स्टेटर जो स्टेटिक पार्ट रहता है, जो रोटेट नहीं करता, और जो रोटेट कर रहा है उसको हम क्या कहेंगे, रोटर कहेंगे। तो ये स्टेटर पार्ट है, स्टेटिक पार्ट है, इसका स्टेटर कहलाएगा और अंदर का पार्ट जो है वो क्या कहलाएगा, रोटर कहलाएगा। तो रोटर में बेसिकली क्या होता है, इसको हम आर्मेचर कहते हैं। यहाँ पर जो है ये आर्मेचर है, आर्मेचर स्लॉट्स बने हुए हैं यहाँ पर, और इस आर्मेचर पर जो कंडक्टर्स लगे रहते हैं, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये कंडक्टर्स हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे, आर्मेचर कंडक्टर, ठीक है। अच्छा, इसमें पोल के अंदर यहाँ पर जो इसका पार्ट है इसको थोड़ा सा यहाँ वाइड किया गया है। आप देख सकते हैं ये जो पोल का पार्ट है इसको वाइड किया गया है। ये ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड जो क्रिएट होगी वो ज़्यादा स्पेस में यहाँ पर क्या हो जाए, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा स्पेस को कवर कर ले, इसलिए हम इसको थोड़ा सा वाइड कर लेते हैं। इस वाइडन पार्ट को क्या कहते हैं, पो, पोल शू कहा जाता है। ये जो मैग्नेटिक पोल है उसका जो पार्ट है थोड़ा सा वाइड कर दिया जाता है, जिससे कि मैग्नेटिक फील्ड जो है वो ज़्यादा एरिया को कवर करे, तो इसको हम मैग्नेटिक, इसको पोल शू भी कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो रोटर पार्ट है इसके अंदर आर्मेचर होता है, बेसिकली इसको आर्मेचर कहा जाता है इस पूरे पार्ट को। और आर्मेचर के ऊपर ही क्या होता है, कम्यूटेटर लगा होता है। आर्मेचर के ऊपर क्या लगा होता है, कम्यूटेटर लगा होता है। और आर्मेचर कंडक्टर्स यहाँ पर रहते हैं, जिसको हम आर्मेचर वाइंडिंग्स या आर्मेचर कंडक्टर्स कहते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर आर्मेचर वाइंडिंग या आर्मेचर कंडक्टर्स, ये जो ब्लैक डॉट्स हैं यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रहे हैं, ये क्या है, सभी आर्मेचर कंडक्टर्स हैं। और यहाँ पर ये ब्रश लगा हुआ है जो कम्यूटेटर से और इस आर्मेचर कंडक्टर से क्या होता है, जुड़ा होता है। ब्रश का काम क्या है, जो एक रोटेटिंग पार्ट है और एक स्टेटिक पार्ट है, स्टेटिक पार्ट को रोटेटिंग पार्ट से क्या करता है, वो कनेक्ट करता है। कम्यूटेटर का काम होता है, क्योंकि जो एक्सटर्नल जो सप्लाई मिल, जो इसकी सप्लाई मिलेगी, आउटपुट सप्लाई हमें मिलती है, पावर सप्लाई, वो किसी स्टेटिक पार्ट को दी जाएगी, जबकि जो आर्मेचर है वो रोटेट हो रहा है, आर्मेचर कंडक्टर्स क्या हो रहा है, रोटेट हो रहे हैं कंटिन्यूसली। तो जो करंट यहाँ पर जनरेट हो रहा है वो आउटपुट पार्ट को दिया जाएगा, तो वो तो स्टेटिक है और ये कंटिन्यूसली रोटेट हो रहा है। तो किसी रोटेटिंग पार्ट को आप इलेक्ट्रिकल कनेक्टिविटी किसी स्टेटिक पार्ट से अगर मेंटेन करनी है तो वो किसके थ्रू करते हैं, हम ब्रश के थ्रू करते हैं, ठीक है। जो कम्यूटेटर होता है, कम्यूटेटर का काम होता है डायरेक्शन को चेंज करना, यानी जो करंट की डायरेक्शन है एक half cycle, complete half cycle के बाद क्या हो जाता है, करंट की डायरेक्शन को क्या कर देता है, रिवर्स कर देता है। क्योंकि जो जब ये जनरेट करेगा यहाँ पर फील्ड, तो मैग्नेटिक जो भी इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, इलेक्ट्रिक करंट होगी, वो किस फॉर्म में रहेगी, एक अल्टरनेटिंग फॉर्म में रहेगी, अल्टरनेटिंग करंट की फॉर्म में। लेकिन यहाँ पर हम डीसी जनरेटर की बात कर रहे हैं, तो डीसी जनरेटर में क्या होना चाहिए, जो करंट है वो एक ही डायरेक्शन में होनी चाहिए, यूनी डायरेक्शन होनी चाहिए। तो इसके लिए हम यहाँ पर कम्यूटेटर का यूज़ भी करते हैं, जो कि हाफ साइकिल के बाद करंट की डायरेक्शन को फिर से रिवर्स कर देता है, यानी जो निगेटिव पार्ट हमारा आ रहा था उसको फिर से पॉजिटिव कर देता है।
चलिए आगे इसकी जो वर्किंग होगी उसमें डिटेल में समझेंगे। ये बेसिक इसका कंस्ट्रक्शन है। तो बेसिक कंस्ट्रक्शन में बेसिकली आप ये देख सकते हैं कि सिर्फ एक इस, इसका स्टेटर पार्ट है और अंदर का पार्ट क्या है, रोटर है, ठीक है। स्टेटर पार्ट में क्या होता है, यहाँ पर योक रहता है और योक के साथ में जो है पोल्स अटैच रहते हैं और यहाँ पर पोल्स वाइंडिंग रहती है, फील्ड वाइंडिंग इसको कहते हैं, और ये पोल शू रहता है। जो रोटर पार्ट है उसके अंदर आर्मेचर्स होते हैं, आर्मेचर वाइंडिंग्स होती हैं, कम्यूटेटर लगा रहता है और ब्रशेस होते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक इसका कंस्ट्रक्शन है। डीसी जनरेटर या हो या डीसी मोटर हो, दोनों का कंस्ट्रक्शन सेम ही रहेगा, सिर्फ फंक्शनिंग की इसमें जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। बेसिक प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन, तो जनरेटर का जो बेसिक प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन है उसको समझते हैं। देखिए यहाँ पर इस डायग्राम में शो किया गया है कि एक कंडक्टर लिया गया है जो ए बी कंडक्टर है। इस कंडक्टर को हम क्या कर रहे हैं, इस मैग्नेटिक फील्ड में, ये दो दो परमानेंट मैग्नेट है जिसका नॉर्थ पोल इधर है, साउथ पोल इधर है, तो यहाँ से एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है जिसकी डायरेक्शन आप देख सकते हैं टुवर्ड्स लेफ्ट है। जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है वो नॉर्थ पोल से निकलकर किस तरफ है, साउथ पोल की तरफ आ रही है, यानी मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ जा रही है। और इसमें कंडक्टर इस तरह से रखा हुआ है कि ये मैग्नेटिक फील्ड में परपेंडिकुलर रखा हुआ है, यानी ये इसको अगर हम कंडक्टर मान लें तो ये कंडक्टर ऐसे रखा हुआ है और मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में आ रही है। तो conductor is perpendicular to the magnetic field और इसको हम मूव करा रहे हैं अपवर्ड डायरेक्शन में। तो यहाँ पर ये जो कंडक्टर है वो सारी जितनी भी मैक्सिमम मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स है उसको क्रॉस करता हुआ ऊपर की तरफ जा रहा है। तो बेसिक प्रिंसिपल क्या है कि अगर किसी भी कंडक्टर को हम मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराते हैं, किसी भी कंडक्टर को अगर मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराएंगे तो उस कंडक्टर के अक्रॉस क्या होगा, उस कंडक्टर के जो दो पॉइंट्स हैं वहाँ पर एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा, ईएमएफ जनरेट हो जाता है। कोई भी कंडक्टर अगर किसी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को क्रॉस करता है तो वहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, जिसको हम इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहते हैं। और अगर उसके दोनों एंड को किसी कंडक्टर से, किसी वायर से जोड़ दिया जाए तो उस वायर में करंट भी फ्लो होने लगेगा। देखिए यहाँ पर हम इस कंडक्टर के ए और बी पॉइंट को इस वायर के थ्रू हमने गैल्वेनोमीटर से जोड़ दिया है। तो जब हम इस कंडक्टर को ऊपर की तरफ मूव कराएंगे इस तरह से, तो इस पूरे सर्किट में क्या होगा, यहाँ पर इस कंडक्टर के टर्मिनल पर ईएमएफ इंड्यूस होगा और उस इंड्यूस ईएमएफ की वजह से इस सर्किट के अंदर क्या होता है, करंट फ्लो होने लगता है। अभी जो फ्लो ऑफ करंट है उसकी डायरेक्शन या ईएमएफ की जो डायरेक्शन होगी वो किस तरह से हम निकालते हैं, उसके लिए हम फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल का यूज़ करते हैं। फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल से हम इसकी डायरेक्शन फाइंड कर सकते हैं। तो जो बेसिक प्रिंसिपल है of DC generator is the electromagnetic induction. इसका जो बेसिक प्रिंसिपल है वो क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है। यानी किसी भी कंडक्टर को अगर मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराया जाएगा तो वहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा, या किसी कंडक्टर से मैग्नेटिक फील्ड को वेरी कराए तो भी वहाँ पर क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। ठीक है, when a conductor cut across the magnetic field and EMF is induced in it, ये इसका बेसिक प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन है। ठीक है, अब बात आती है फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल। तो फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल किस लिए यूज होता है? फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल।
Fleming's right hand rule. आप देख सकते हैं यहाँ पर ये राइट हैंड बना हुआ है, राइट हैंड से ही इसको अप्लाई करेंगे तो किस तरह से होता क्या है बेसिकली कि अगर मान लो आपको कंडक्टर के मोशन की डायरेक्शन पता है और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पता है तो आप जो इंड्यूस करंट है उस कंडक्टर में उसकी डायरेक्शन फाइंड कर सकते हैं या इंड्यूस ईएमएफ की डायरेक्शन हम फाइंड कर सकते हैं। इस तरह से कि अगर हम किसी राइट हैंड के, अपने राइट हैंड के तीनों उंगलियों को इस तरह से रखें कि ये तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर हों। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमने फोर फिंगर रखी हुई है, मिडिल फिंगर है और ये हमारा थंब है। तो तीनों को हमने इस तरह से रखा हुआ है कि तीनों क्या है 90 डिग्री के एंगल पर बने, यानी ये आप इस तरह से आप तीनों को अरेंज करेंगे। इसके थंब के और फोर फिंगर के बीच में भी 90 डिग्री का एंगल है, इन दोनों के बीच में भी 90 डिग्री का एंगल है और ये भी आप देख सकते हैं 90 डिग्री के एंगल पर है। ठीक है, ये हमारा तीनों इस तरह से तीनों ही क्या रहेंगे, म्यूचुअली परपेंडिकुलर रहेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट्स होते हैं तो तीनों क्या होते हैं, म्यूचुअली परपेंडिकुलर। तो उसी सेम कंस्ट्रक्शन में हम इसको अरेंज करते हैं। तो अब फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल क्या कहता है कि अगर थंब को हम मोशन की डायरेक्शन में रखें, जो कंडक्टर का मोशन है अगर थंब को उस डायरेक्शन में रखें और जो मिडिल फिंगर है उसको हम किसकी डायरेक्शन में, सॉरी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो फोर फिंगर से रिप्रेजेंट करें, मैग्नेटिक फील्ड फोर फिंगर से और ये थंब जो है वो मोशन ऑफ कंडक्टर से रिप्रेजेंट करें, तो जो मिडिल फिंगर है वो करंट की डायरेक्शन को शो करेगी। इंड्यूस करंट की डायरेक्शन को मिडिल फिंगर से हम इसको शो कर सकते हैं या ईएमएफ इंड्यूस की डायरेक्शन हम इससे शो कर सकते हैं। यानी इस कंडक्टर में जो करंट की डायरेक्शन होगी आप देख सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड इस आगे की तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड फोर फिंगर से आगे की तरफ होगी, थंब की डायरेक्शन जो मोशन ऑफ कंडक्टर है उस तरफ होगी। तो ये जो डायरेक्शन होगी ये आप करंट की डायरेक्शन, इंड्यूस करंट या ईएमएफ की डायरेक्शन देख सकते हैं। तो इस सर्किट में जो करंट फ्लो होगा वो बी से ए की तरफ, इस कंडक्टर में करंट की डायरेक्शन क्या रहेगी, बी टू ए करंट की डायरेक्शन रहेगी। तो इस क्लोज लूप में यहाँ पर करंट फ्लो होता रहेगा। ठीक है, तो ये हमारा बेसिक जो है फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल है। क्लियर है? चलिए आते हैं अब इसकी वर्किंग को थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने एक लूप लिया था, एक सिंगल कंडक्टर लिया है। यहाँ पर हमने क्या लिया है, एक सिंगल कंडक्टर लिया है जो कि यहाँ पर वर्टिकल परपेंडिकुलरली मैग्नेटिक फील्ड में परपेंडिकुलरली रखा हुआ है और वो मैग्नेटिक फील्ड में क्या कर रहा है, परपेंडिकुलरली ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। इसके अंदर यहाँ इंड्यूस करंट हो रही है। लेकिन अगर हम एक सिंगल कंडक्टर को ना रख के इसका लूप फॉर्म कर दें, यानी इस कंडक्टर को इस तरह से करें कि इसका एक लूप इस तरह से फॉर्म हो जाए, रेक्टेंगुलर फॉर्म में ये कंडक्टर इस तरह से फॉर्म हो जाए और इसको हम ऐसे रोटेट करा दें मैग्नेटिक, यानी इसको अगर हम इस तरह से रोटेट कराएं तो क्या होगा, ये कंडक्टर सपोज कीजिए रोटेशन की डायरेक्शन हम ऐसे कर दें।
अब देखिए मैग्नेटिक फील्ड यही है सेम, जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है वो हम इस तरह से ले लेते हैं। ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है टुवर्ड्स लेफ्ट, ये मैग्नेटिक फील्ड है। अब इस कंडक्टर को अगर हम रोटेट करा रहे हैं एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर कंडक्टर को रोटेट करा रहे हैं, ये वाला हमारा point A, it is, it is B, ये सी और ये डी। तो ए बी जो कंडक्टर है वो ऊपर की तरफ मूव कर रहा है और जो सी डी कंडक्टर है वो नीचे की तरफ डाउनवर्ड मूव करेगा। ए बी कंडक्टर ऊपर की तरफ और सी डी कंडक्टर डाउनवर्ड मूव करेगा। तो जो हमारा ए बी कंडक्टर है उसमें करंट की डायरेक्शन आप बता सकते हैं बी टू ए हो सकती है। देखिए इस राइट हैंड रूल से हम बता सकते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड लेफ्ट डायरेक्शन में है, कंडक्टर का जो मोशन है ए बी कंडक्टर का वो ऊपर की तरफ है, तो जो डायरेक्शन होगी करंट की वो किस तरफ होगी, बी टू ए रहेगी। ठीक है, इसी तरह से जो सी, सी डी पार्ट है वहाँ पर कंडक्टर का मोशन डाउनवर्ड है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन सेम है, सिर्फ मोशन हमने चेंज करा है, तो करंट की डायरेक्शन भी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। यानी यहाँ पर बी टू ए जो करंट की डायरेक्शन है वो इस तरफ फ्लो हो रही है, इस कंडक्टर में करंट की डायरेक्शन इस तरफ फ्लो हो रही है, यानी करंट ऐसे फ्लो होगा, फिर यहाँ पर इधर जाएगा, यानी ये इधर से जाएगा और लोड के थ्रू होता हुआ फिर ये करंट यहाँ से इस तरफ आएगा। ठीक है, लेकिन जब ये कंडक्टर दूसरी साइड पहुँच जाएगा तो फिर क्या होगा, करंट की डायरेक्शन इसमें रिवर्स हो जाएगी। तो उस करंट की डायरेक्शन को रिवर्स ना हो उसके लिए हम कम्यूटेटर का यूज़ करते हैं। ठीक है, उस करंट की डायरेक्शन को रिवर्स ना हो, उसी डायरेक्शन में रहे, उसके लिए हम किसका यूज़ करते हैं, कम्यूटेटर का यूज़ करते हैं। देखिए यहाँ पर डिटेल में इसका जो वर्किंग है डायग्राम से यहाँ पर इसको वेवफॉर्म से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने एक कंडक्टर लिया हुआ है, ये मैग्नेटिक फील्ड हमने राइट डायरेक्शन में ली हुई है, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर राइट डायरेक्शन में ली और ये कंडक्टर रखा हुआ है, एक स्क्वायर लूप की फॉर्म में यहाँ पर कंडक्टर रखा हुआ है। ठीक है, तो इसको हम रोटेट करा रहे हैं इस डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको रोटेट करा रहे हैं। और ये जो है यहाँ पर जो ये जो एंड आ रहे हैं इसको हमने लोड के थ्रू, कम्यूटेटर से लोड के थ्रू यहाँ पर कनेक्ट किया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है इस केस में, जब ये लूप हमारा मैग्नेटिक फील्ड का जो लूप होगा, इसका कंडक्टर का लूप यहाँ पर क्या है, कितना एंगल बना रहा है, थीटा एंगल फॉर्म कर रहा है, यानी लूप का जो एरिया वेक्टर है वो थीटा एंगल कितना जीरो एंगल फॉर्म कर रहा है। तो इस केस में क्या रहेगा, जो फ्लक्स पास होगा इस लूप से वो कितना फ्लक्स पास होगा, आप देख सकते हैं जो हमने फैराडे लॉ पढ़ा था यहाँ पर, according to Faraday law, according to Faraday's law. अब देखिए ईएमएफ कितना इंड्यूस होगा उस पर बात करते हैं। तो फैराडे लॉ के अकॉर्डिंग जो ईएमएफ इंड्यूस होता है किसी भी कंडक्टर में या किसी भी लूप में जो ईएमएफ इंड्यूस होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है, minus N d phi by d t के प्रोपोर्शनल होता है। और फाई की वैल्यू हम कितनी मानते हैं, B A cos theta, phi equals to होता है बी ए कॉस थीटा।
Phi equals to कितना हो जाएगा, बी ए कॉस थीटा, यानी यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स जो होता है वो magnetic field into area into cos theta के इक्वल होता है। और d phi by d t की अगर हम बात करें तो d phi by d t कितना हो जाएगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये बी ए कॉस थीटा का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है, माइनस साइन थीटा। तो ये ई एम एफ इंड्यूस हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, ये हो जाएगा N B A sine theta. E M F induce is equal to N B A sine theta. अगर हम थीटा को ओमेगा टी मान लें, सॉरी यहाँ पर देखिए यहाँ पर डी टी है, टाइम के रेस्पेक्ट में करना है, तो थीटा को हमें टाइम के रेस्पेक्ट में ओमेगा टी कंसिडर करेंगे, तो ये हो जाएगा यहाँ पर B equals to D by D T of P A cos omega T, B A cos omega T. Flux को हमने बी ए कॉस थीटा लिखा, थीटा को हम ओमेगा टी से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो B A cos omega T यहाँ पर हो जाएगा। अब इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो जो डिफ्रेंशिएशन होगा फाई का differentiation with respect to T, तो फाई का differentiation with respect to T कितना हो जाएगा, ये d phi by d t, d phi by d t ये हो जाएगा माइनस, इसका ओमेगा बाहर आ जाएगा B A omega minus B A omega, और कॉस ओमेगा टी का हो जाएगा sine omega T, sine omega T, cos omega T का साइन ओमेगा टी और ओमेगा टी का डिफ्रेंशिएशन मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ओमेगा यहाँ पर आ जाएगा, तो B A omega sine omega T. अब इसको B A omega sine omega T को जब हम यहाँ रखते हैं तो ई एम एफ इंड्यूस हो जाएगा, माइनस यहाँ ऑलरेडी है, माइनस यहाँ पर ऑलरेडी है और माइनस इसमें भी आ रहा है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एन की मल्टीप्लाई बी ए ओमेगा से, यानी एन बी ए ओमेगा और साइन ओमेगा टी यहाँ पर आ जाएगा, साइन ओमेगा टी आ जाएगा। तो ये इक्वेशन हमारी ई एम एफ इक्वेशन है। किसी भी जनरेटर में जो ई एम एफ इक्वेशन यूज होगी वो इसकी हेल्प से हम यहाँ पर ई एम एफ फाइंड कर सकते हैं। अब ये ओमेगा टी क्या है, एक थीटा एंगल है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, आप वेवफॉर्म में देख सकते हैं, यहाँ पर जब थीटा की वैल्यू जीरो है तो उस टाइम पर ई एम एफ क्या होगा, क्योंकि साइन जीरो की वैल्यू जीरो होगी तो उस टाइम पर ई एम एफ क्या रहेगा, जीरो के इक्वल रहेगा। When theta equals to zero, when theta equals to zero तो ओमेगा टी जीरो हो जाएगा, क्योंकि theta is equal to omega T, तो ई क्या हो जाएगा यहाँ पर जीरो हो जाएगा, because sine zero is equal to zero. जब थीटा की वैल्यू जीरो रहेगी तो ई एम एफ इंड्यूस क्या हो जाएगा, जीरो के इक्वल होगा। और जब थीटा की value when theta equals to 90 degree, तो साइन 90 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1, तो ई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एन बी ए ओमेगा। इस टाइम पर ई एम एफ क्या रहेगा, मैक्सिमम होगा, ये मैक्सिमम ई एम एफ के इक्वल होगा एन बी ए ओमेगा, जब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री रहेगी। जब थीटा की वैल्यू 0 हो रही थी तो वहाँ पर ई एम एफ 0 हो रहा था। फिर से जब थीटा की वैल्यू 180 होगी, व्हेन थीटा इक्वल्स टू 180, जब थीटा की वैल्यू हम 180 करेंगे तो फिर से ई एम एफ कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा। और जब थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, 270 हो जाएगी, तो फिर से ई एम एफ क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, माइनस एन बी ए ओमेगा। तो हम देख सकते हैं ई की वैल्यू यहाँ पर 0 कब हो रही है, जब थीटा की वैल्यू 0 है तब 0 हो रही है, या थीटा की वैल्यू जब 180 है तब ई एम एफ यहाँ पर 0 हो रहा है। दूसरा केस मैक्सिमम कब हो रही है, E M F maximum N B A omega के इक्वल होगा। एक बार प्लस एन बी ए ओमेगा जब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री और जब थीटा 270 हो जाएगा तो ई एम एफ कितना हो जाएगा, माइनस एन बी ए ओमेगा। तो यहाँ पर चार पॉइंट यहाँ पर एक कंप्लीट साइकिल में आएंगे। जब थीटा की वैल्यू फिर से 360 होगी तो फिर से ये क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। यानी इस कंप्लीट साइकिल में यहाँ पर चार पॉइंट आपको मिलेंगे। एक 0 पर मिलेगा यानी ई एम एफ 0 होगा कब, जब थीटा की वैल्यू क्या होगी, 0 होगी। दूसरा पॉइंट होगा जब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री होगी, तो थीटा की वैल्यू 90 पर ई एम एफ क्या रहेगा, मैक्सिमम रहेगा। आप इस वेव फॉर्म से देख सकते हैं, ये वेव फॉर्म पर जब थीटा की वैल्यू 0 है तो कॉइल हमारी इस पोजीशन में रहेगी, यानी जो इसका एंगल है एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड दोनों के बीच का एंगल क्या है, 0 डिग्री है, तो उस केस में कॉइल इस पोजीशन में रहेगी, यानी ई एम एफ इंड्यूस 0 रहेगा। इस कंडीशन में ई एम एफ इंड्यूस 0 होगा, ठीक है। जब कॉइल ऐसे रहेगी, दूसरे केस में इसको रोटेट, ये रोटेट हो रही है तो कंटिन्यूसली इस तरह से रोटेट हो रही है, तो जैसे जैसे ये रोटेट होगी ई एम एफ इंक्रीज करता जाएगा और यहाँ पर क्या होगा, साइनोसोडली ये इंक्रीज करता है ई एम एफ। और इस पॉइंट पर जब ये कॉइल इस कंडीशन में आ जाती है तो या लूप इस कंडीशन में आ जाएगा parallel to this magnetic field, तो उस केस में क्या होगा, एरिया वेक्टर इसका परपेंडिकुलर हो जाएगा, इस कॉइल का एरिया वेक्टर ऊपर की तरफ आएगा, यहाँ पर एरिया वेक्टर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में है, तो यहाँ थीटा की वैल्यू 0 है, यहाँ पर थीटा की वैल्यू क्या है, 90 डिग्री है। तो जब थीटा की वैल्यू 0 है तो ई एम एफ इंड्यूस क्या हो गया, 0 हो गया। जब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री है तो ई एम एफ इंड्यूस कितना हुआ, एन बी ए ओमेगा, यानी मैक्सिमम ई एम एफ यहाँ पर हमें मिलता है, ठीक है। फिर से जब ये रोटेट हो रहा है तो एंगल इसका चेंज होगा, फिर ये 180 डिग्री हो जाएगा। इस केस में ये वाला पॉइंट ए नीचे है, बी ऊपर है। जब ये रोटेट हो रहा है, इसको एंटी क्लॉकवाइज ऐसे रोटेट करा रहे हैं, तो ये क्या होगा, इस कंडीशन में आ जाएगा, ए पॉइंट इधर आ जाएगा हमारा घूम करके और बी इधर आ जाएगा पैरेलल। फिर अगेन इसको फिर 90 डिग्री रोटेट कराया तो ए पॉइंट ऊपर चला गया और बी पॉइंट नीचे आ गया, यानी जो कंडक्टर ए है वो ऊपर आ गया और कंडक्टर बी नीचे आ गया। तो अब इस केस में ई एम एफ इंड्यूस कितना होगा, थीटा की वैल्यू कितनी है, 180 डिग्री है, तो थीटा 180 होने पर दोबारा से ई एम एफ क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा।
फिर से दोबारा से यहाँ पर थीटा की वैल्यू जब 270 होगी तो फिर ईएमएफ मैक्सिमम हो जाएगा, बट इस बार जो डायरेक्शन होगी ईएमएफ की वो चेंज हो जाएगी, माइनस में आएगा, निगेटिव आएगा यहाँ पर। और फिर जब थीटा की वैल्यू एक राउंड पूरा कर लेगा, यानी पूरा कंप्लीट राउंड, यानी इस पोजीशन से जो इनिशियल कंडीशन थी वही यहाँ पर इसकी फाइनल पोजीशन में जब दोबारा से आएगा तो फिर से ये क्या होगा, इस पॉइंट पर आ जाएगा, ईएमएफ जीरो हो जाएगा। तो इस पूरे प्रोसेस को हम एक कंप्लीट साइकिल कहते हैं। यानी ये यहाँ से स्टार्ट हो रही है साइकिल, जीरो ईएमएफ से स्टार्ट हुई, फिर धीरे धीरे इंक्रीज करा, यहाँ पर मैक्सिमम हो गया, फिर उसके बाद डिक्रीज करेगा, फिर जीरो हो जाएगा, फिर और डिक्रीज करेगा, निगेटिव वैल्यू आ जाएगी, और फिर इंक्रीज करेगा, फिर जीरो पर आ जाएगा। यानी जीरो से चलकर मैक्सिमम और फिर जीरो को क्रॉस करके निगेटिव आकर के फिर अगेन जीरो पर आ जाए, तो ये हमारी एक कंप्लीट साइकिल कहलाती है। जो वेवफॉर्म है ये एक कंप्लीट साइनोसोइडल साइकिल कहलाती है, ठीक है। जो एक सेकंड में इस तरह की 50 साइकिल्स कंप्लीट होती हैं, जिसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं, दैट इज़ 50 हर्ट्स, या कहीं कहीं पर 60 हर्ट्स फ्रीक्वेंसी यूज होती है, तो अल्टरनेटिंग करंट की कहीं पर 60 साइकिल्स कंप्लीट होती है एक सेकंड में। तो एक सेकंड में कोई भी जनरेटर की जो कॉइल है उसका जो कंडक्टर है वो कितने राउंड्स रोटेट, रोटेट कर सकता है यहाँ पर, तो एक सेकंड में इसके रोटेट हो रहे हैं, यानी जो इसके राउंड हो रहे हैं, सर्कल्स हो रहे हैं, वो कितने होंगे, 60 या 50 हर्ट्स के हिसाब से इसको हम काउंट कर लेंगे। यानी या तो 60 राउंड्स होंगे कंप्लीट या फिर 50 राउंड्स इसके कंप्लीट होंगे। ठीक है? अब देखिए कम्यूटेटर का काम क्या है। ये तो हमने क्या था बिना कम्यूटेटर के यहाँ पर, इसमें अभी कम्यूटेटर का कोई फंक्शनिंग नहीं है। अभी क्या हो रहा है यहाँ पर, ये सिंपली इसको डायरेक्टली जो एज it is जैसे कि यहाँ पर कंडक्टर जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, जो भी करंट फ्लो हो रही है, वो एज it is यहाँ पर हमने विदाउट कंडक्टर यहाँ पर शो किया गया है, ठीक है। जो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमने इसके अकॉर्डिंग निकाला है, ई की वैल्यू जीरो यहाँ पर और ई की वैल्यू एन बी ए, फिर 180 पर जीरो, फिर ये 270 पर माइनस एन बी ए ओमेगा और फिर 360 पर फिर से जीरो। लेकिन हमें चाहिए डीसी जनरेटर, हम क्या बना रहे हैं, डीसी जनरेटर। तो डीसी में क्या होता है, निगेटिव वेवफॉर्म नहीं होती है, यानी ये निगेटिव साइकिल नहीं होनी चाहिए, ऑलवेज जो होनी चाहिए वो पॉजिटिव में आना चाहिए। आउटपुट जो हमारा होना चाहिए वो किसमें आना चाहिए, पॉजिटिव में आना चाहिए, निगेटिव में यहाँ पर नहीं मिलेगा, ठीक है। यानी जो निगेटिव है ये आपकी निगेटिव साइकिल और ये आपकी पॉजिटिव साइकिल। तो हम ये चाहेंगे निगेटिव साइकिल जो हो जाए वो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाए। तो अगर इस, इस इंस्टेंट पर, इस इंस्टेंट पर जो कंडक्टर है उसकी डायरेक्शन को इन्वर्ट कर दिया जाए, यानी ये जो कंडक्टर लोड पर कनेक्ट हो रहा है, अगर हम इसकी डायरेक्शन को इन्वर्ट कर दें, यानी इस इंस्टेंट पर जब ये 180 डिग्री पर आता है, यानी ये वाली जो कंडीशन है, इस इंस्टेंट पर इस वाले कंडक्टर को हम इससे कनेक्ट कर दें यहाँ पर, यानी ए डैश वाला कंडक्टर बी डैश से कनेक्ट हो जाए और बी डैश वाला कंडक्टर जो है वो ए डैश से कनेक्ट हो जाए, तो उस केस में जो हमें आउटपुट मिलेगा पॉजिटिव हाफ साइकिल तो हमें पॉजिटिव मिल गई यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन इसके बाद जो आउटपुट मिलेगा वो ये नेगेटिव ना मिल करके अगर हम इस कंडक्टर की पोजीशन को इंटरचेंज कर दें तो फिर से हमें जो आउटपुट है वो पॉजिटिव फॉर्म में इस तरह से मिल जाएगा। बस यही काम हमें कम्यूटेटर कम्यूटेटर की हेल्प से कराना होता है, जो कि कम्यूटेटर का फंक्शन होता है। ठीक है, इस पॉइंट पर आकर कम्यूटेटर कंडक्टर्स की जो पोजीशन है उसको क्या कर देता है, चेंज कर देता है, जिससे कि जो निगेटिव हाफ साइकिल है, यानी जो करंट हमारी अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रही थी वो फिर से उसी सेम डायरेक्शन में फ्लो होती रहती है। तो डीसी जनरेटर में करंट एक ही डायरेक्शन में फ्लो होगी, यूनी डायरेक्शनल करंट फ्लो होती रहेगी। ठीक है, तो ये यहाँ पर कम्यूटेटर का काम होगा, यानी जो लोड कनेक्टेड होगा through the split rings, split rings यहाँ पर यूज़ होंगे और ये इसका वेव डायग्राम है। ठीक है, ये स्प्लिट रिंग्स यूज़ होते हैं जो कि डायरेक्शन को क्या कर देते हैं, कन्वर्ट कर देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर हम स्प्लिट रिंग का यूज़ करके इसकी डायरेक्शन को हम क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, जो स्प्लिट रिंग होते हैं और जो पूरा जो सेटअप होता है इसका, उसी को हम पूरे को क्या कहते हैं, कम्यूटेटर कहते हैं। ठीक है, तो ये पॉजिटिव हाफ साइकिल में इंक्रीज कर रहा है करंट, पॉजिटिव हाफ साइकिल में आ रहा है, फिर क्या हुआ, डिक्रीज हुआ। अब ये निगेटिव में नहीं जा रहा, फिर से क्या हुआ, क्योंकि डायरेक्शन यहाँ पर चेंज हो गई, फिर से ये क्या आएगा, पॉजिटिव में आ जाएगा। 360 पर वन कंप्लीट साइकिल हो जाएगी। ठीक है, अब ये भी प्योरली डीसी नहीं है, इसके बाद क्या होगा, आगे फिल्टर सर्किट वगैरह यूज़ करके हम इसको प्योरली डीसी फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर शो किया गया है कि अगर हम नंबर ऑफ पोल्स यानी इसको इंक्रीज कर दें तो ये क्या होगा, आउटपुट हमें इस फॉर्म में मिलता रहेगा, यानी ये यहाँ पर प्योरली डीसी की फॉर्म में आउटपुट इस तरह से मिलती रहेगी। अब आते हैं टाइप्स ऑफ डीसी जनरेटर, यानी डीसी जनरेटर कितने टाइप्स के होंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर डीसी जनरेटर में ऐसा क्या होता है कि उसको हम क्लासीफाई करें, यानी फर्दर जो क्लासीफाई करें तो क्लासिफिकेशन के लिए हम यूज़ करते हैं जो फील्ड वाइंडिंग है उसको किस तरह से हम एक्साइट कर रहे हैं, यानी उसको वाइंडिंग को हम कैसे उसको सप्लाई दे रहे हैं। जनरली जो फील्ड होती है, मैग्नेटिक फील्ड जो क्रिएट की जाती है किसी भी डीसी जनरेटर में, तो वो परमानेंट मैग्नेट वहाँ पर यूज़ ना करके हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट का यूज़ करते हैं, यानी इलेक्ट्रिक सप्लाई दे करके हम वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करते हैं और उस मैग्नेटिक फील्ड में जो आर्मेचर्स होता है, आर्मेचर कंडक्टर्स हैं, उसको रोटेट कराया जाता है। ठीक है, तो वो जो रोटेशन होता है वो तो मैकेनिकल एनर्जी के थ्रू होता है, लेकिन उसको जो सप्लाई फील्ड वाइंडिंग वहाँ पर दी जाती है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी से ही दी जाती है। तो अब या तो हम सेपरेटली एक्साइट करें, जो मोटर है, जो जनरेटर है उसको हम सेपरेटली एक्साइट करें, यानी जो फील्ड वाइंडिंग है उसको हम क्या करें, बाहर से एक्साइट करें, और जो जनरेटर है उसकी जो आउटपुट पावर है उसका हम यूज़ ना करें। दूसरा यह है कि जो जनरेटर से जो आउटपुट करंट मिल रहा है उसी से हम क्या करते हैं, फील्ड वाइंडिंग को एक्साइट करते हैं। तो वो क्या होता है, सेल्फ एक्साइटेड होता है, यानी वो अपने आप ही अपनी फील्ड वाइंडिंग, अपनी जो मैग्नेटिक फील्ड है उसको जनरेट करता है। ठीक है, तो दो तरह के यहाँ पर डीसी जनरेटर ब्रॉडली क्लासीफाई करें तो एक सेपरेटली एक्साइटेड होता है और एक सेल्फ एक्साइटेड होता है। अब सेल्फ एक्साइटेड में या तो हम सीरीज में लगा सकते हैं फील्ड वाइंडिंग या फिर शंट में लगा सकते हैं।
सीरीज में लगा सकते हैं या शंट में लगा सकते हैं, या फिर दोनों का कंबाइंडली यूज़ करके कंपाउंड वाउंड भी कर सकते हैं, यानी सीरीज और शंट दोनों का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से इसका क्लासिफिकेशन होता जाएगा। एक तो सेपरेटली एक्साइटेड, जिसमें कि हम एक्सटर्नल सप्लाई से हम फील्ड वाइंडिंग यहाँ पर जनरेट करते हैं, यानी इलेक्ट जो मैग्नेटिक फील्ड है उसको जनरेट करते हैं, या फिर सेल्फ एक्साइटेड जो करंट हमें आउटपुट पर जनरेटर से मिल रहा है उसी से हम क्या करते हैं, फील्ड वाइंडिंग को एक्साइट करते हैं, यानी उसको एनर्जाइज करते हैं। उसी को हम सीरीज़ में कर सकते हैं या उसको शंट में यानी पैरेलल में कर सकते हैं, या फिर दोनों को कॉम्बिनेशन भी कर सकते हैं सीरीज़ और शंट में। इसमें भी लॉन्ग शंट होगा और शॉर्ट शंट दो तरह के होंगे, ठीक है। तो देखिए इसके डायग्राम देख लीजिए, डायग्राम से ही आप इसको ईजिली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। सपोज कीजिए ये हमारा जनरेटर का आर्मेचर है, आर्मेचर पार्ट है, और यहाँ से हमें आउटपुट मिल रही है, ठीक है। ये रोटेट हो रहा है और ये जो आउटपुट मिल रही है यहाँ पर आउटपुट करंट, जिसको हम लोड करंट कहेंगे, और ये लोड करंट यहाँ पर लोड के थ्रू कनेक्टेड होगी, ठीक है। ये हमारा आउटपुट लोड रहेगा। तो अब देखिए यहाँ पर इतना तो ठीक है कि जनरेटर को रोटेट करा रहे हैं, वहाँ से लोड करंट यहाँ पर मिल रही है, लेकिन जनरेटर को जब रोटेट करा रहे हैं तो इसके लिए मैग्नेटिक फील्ड की ज़रूरत होगी। तो वो जो मैग्नेटिक फील्ड है उसको एनर्जी हम कहाँ से देंगे? ये अगर हम फील्ड वाइंडिंग यहाँ पर समझ लें तो ये मैग्नेटिक फील्ड जो होगी, इट इज़ फील्ड वाइंडिंग. तो इस फील्ड को हम सप्लाई देने के लिए क्या करते हैं, एक्सटर्नल सप्लाई का यूज़ करते हैं, एक्सटर्नल डीसी सप्लाई का यूज़ करेंगे तो ये क्या होगा, सेपरेटली एक्साइटेड कहलाएगा। इसको हम क्या कहेंगे, सेपरेटली एक्साइटेड। यानी जो फील्ड वाइंडिंग है यहाँ पर जो करंट फ्लो होगा that is I F, field winding का करंट यहाँ पर फ्लो हो रहा है, और ये जो आई एल है ये लोड करंट यहाँ पर फ्लो हो रहा है। तो ये जो फील्ड वाइंडिंग है, एक्सटर्नल सप्लाई है, इसको हम सेपरेटली एक्साइटेड कहेंगे। तो ये हमारा सेपरेटली एक्साइटेड डीसी जनरेटर कहलाएगा, सेपरेटली एक्साइटेड डीसी जनरेटर। यानी जो सप्लाई दी है हमने फील्ड वाइंडिंग को, वो क्या है, एक्सटर्नल सप्लाई दी है, उस उससे इंटरनल सप्लाई वहाँ पर हमें नहीं मिल रही है। लेकिन हम ये एक्सटर्नल बैटरी का यूज़ क्यों करें, ये जो एक्सटर्नल बैटरी है इसका यूज़ क्यों करें? ये जो हमें फील्ड वाइंडिंग के लिए जो करंट चाहिए वो हम इसके लोड करंट से भी ले सकते हैं। तो अगर ऐसा कर रहे हैं कि लोड करंट से ही हम फील्ड वाइंडिंग को जोड़ रहे हैं तो वहाँ पर वो सेल्फ एक्साइटेड हो जाता है। अब देखिए सेल्फ एक्साइटेड में क्या होगा, इसको मैं डिलीट कर दे रहा हूँ यहाँ पर।
देखिए सेल्फ एक्साइटेड में क्या होगा, सपोज कीजिए ये हमारा लोड है, यहाँ पर इज लोड, और यहाँ पर ये लोड करंट फ्लो हो रही है, इसमें लोड करंट यहाँ पर फ्लो हो रही है, ये हमारा आर्मेचर रोटेट हो रहा है, लेकिन यहाँ पर जो फील्ड वाइंडिंग है, इस फील्ड वाइंडिंग को हम क्या कर रहे हैं, एनर्जाइज कर रहे हैं। एक्सटर्नली एनर्जाइज ना करके हम इसी से एनर्जाइज कर दें तो ये क्या हो जाएगा, इसका I L current यहाँ से ले रहा है और ये यहाँ से I F current field current लेगा। यानी जो आर्मेचर करंट है, जो आर्मेचर करंट है वो आर्मेचर करंट दो जगह डिवाइड होगी, एक तो लोड करंट में जाएगी और दूसरी क्या होगी, फील्ड करंट में जाएगी, फील्ड वाइंडिंग में। तो ये हमारा सेल्फ एक्साइटेड डीसी जनरेटर की तरह बिहेव करेगा। ये वाला जो है इसमें क्योंकि हमने फील्ड वाइंडिंग को शंट में रखा हुआ है, जो फील्ड वाइंडिंग है इसको पैरेलल में रखा हुआ है लोड के, तो ये वाला कौन सा होगा, शंट वाउंड सेल्फ एक्साइटेड। इसको हम क्या कहेंगे, shunt wound, shunt wound self excited, shunt wound self excited. ठीक है, देखिए सेपरेटली एक्साइटेड जिसमें अलग से सप्लाई दे रहे हैं उसको सेपरेटली एक्साइटेड, ये कौन सा होगा, शंट वाउंड सेल्फ एक्साइटेड। इसके बाद दूसरा होगा सीरीज वाउंड। तो सीरीज वाउंड में क्या होगा कि ये हमारा आर्मेचर कंडक्टर है, ये आर्मेचर है जो रोटेट कर रहा है और यहाँ से हमें लोड करंट मिल रही है। तो अब लोड करंट से हम क्या करते हैं, पहले जो लोड करंट है उसको फील्ड में देंगे और फिर यहाँ पर ये लोड के थ्रू कनेक्ट हो जाएगा। यानी लोड और फील्ड दोनों ही किससे कनेक्टेड हैं, ये हमारी फील्ड वाइंडिंग है और यहाँ पर ये तो आर एल कह सकते हैं, ये आर एफ कह सकते हैं। तो जो लोड रेजिस्टेंस है और जो फील्ड फील्ड वाइंडिंग है वो दोनों ही किससे कनेक्टेड है, सीरीज में कनेक्टेड है। यानी आर्मेचर करंट यहाँ पर आप देख सकते हैं, आर्मेचर करंट ही किसको प्रोवाइड कर रहा है, फील्ड को एक्साइट कर रहा है, और वही जो करंट है आगे की तरफ फिर ये I L में जा रहा है। यानी हम कह सकते हैं कि आर्मेचर करंट जो आउटपुट पर मिल रहा है that is equal to field current and that is equal to load current. तीनों करंट क्या होंगे यहाँ पर, सेम रहेंगे, ठीक है, इक्वल रहेंगे। तो ये कौन सा कंडक्टर, कौन सा टाइप है जनरेटर का, it is the series, series wound self excited, series wound self excited DC generator. ठीक है, क्योंकि हमने फील्ड वाइंडिंग को किसमें लगाया है, सीरीज में लगाया। इससे पहले जो फील्ड वाइंडिंग थी वहाँ पर हमने शंट में लगाया था, यानी पैरेलल में लगाया था। तो ये शंट वाउंड सेल्फ एक्साइटेड और ये वाला हमारा series wound self excited, series wound self excited.
ठीक है, ये सीरीज वाउंड सेल्फ एक्साइटेड है। इसके बाद आता है कंपाउंड वाउंड। तो कंपाउंड में दो तरह के होंगे, लॉन्ग शंट और शॉर्ट शंट। तो कंपाउंड में क्या होगा, कंपाउंड वाउंड, कंपाउंड वाउंड में एक तो लॉन्ग शंट होगा और एक शॉर्ट शंट होगा। तो देखिए किस तरह से हम यूज़ करेंगे कंपाउंड वाउंड को, यानी सीरीज भी होगा और शंट भी होगा। फील्ड वाइंडिंग एक यहाँ पर सीरीज में यूज़ होगी, ठीक है, और यहाँ पर एक शंट में, ठीक है। ये सीरीज में रहेगी, जिसको हम यहाँ पर आर्मेचर करंट आई ए और ये क्या हो गया इसका शंट, इसको I F कहेंगे। फील्ड वाइंडिंग या शंट में भी जा सकता है तो I S लिख सकते हैं, I S H, और ये आई सीरीज। इधर जो होगा ये आर एफ, दोनों ही फील्ड वाइंडिंग है। ये सीरीज में लगी हुई है लोड के और ये क्या है शंट में। लेकिन शंट जो लगा हुआ है वो क्या लगा हुआ है यहाँ पर आर्मेचर से डायरेक्टली कनेक्टेड है, तो इसको हम शॉर्ट शंट कहेंगे। इसको क्या कहेंगे, शॉर्ट शंट। यानी शंट जो है वो डायरेक्टली आर्मेचर से अगर कनेक्ट है तो ये क्या होगा, शॉर्ट शंट होगा। बाद में ये सीरीज वाइंडिंग जो है लोड के थ्रू कनेक्टेड है। यहाँ पर लोड करंट I L flow हो रही है, ठीक है। तो इसको हम कहेंगे short shunt compound wound DC generator. इसी तरह से अगर लॉन्ग शंट है तो लॉन्ग शंट किस तरह से होगा, देखिए यहाँ पर ये आर्मेचर। अब हम क्या करते हैं, शंट को यहाँ पर नहीं करना, हम क्या करेंगे पहले सीरीज वाइंडिंग यहाँ पर लेंगे, पहले सीरीज वाइंडिंग लेंगे और फिर उसके बाद लोड रेजिस्टेंस को करंट देंगे। तो जहाँ पर लोड रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पर ये लोड लिया है, तो जिस पॉइंट पर हमने लोड रेजिस्टेंस को कनेक्ट किया है, अब इस पॉइंट से हम आउटपुट ये वाला शंट लेंगे, यानी शंट जो रेजिस्टेंस है, फील्ड वाइंडिंग है, तो हम यहाँ से सप्लाई देंगे, तो ये लॉन्ग शंट कहलाएगा। यहाँ करंट जो होगी वो इस पॉइंट से डिवाइड होगी, यानी पहले आर्मेचर करंट जो आ रही है वो कम्प्लीटली हमारी सीरीज वाली फील्ड वाइंडिंग में जाएगी और सीरीज वाली फील्ड वाइंडिंग में जाके फिर से ये यहाँ पर इस पॉइंट पर आकर के लोड करंट में डिवाइड होगी। यहाँ तक ये आर्मेचर करंट है और फिर यहाँ पर ये लोड करंट में डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। ये यहाँ पर I F field winding रही, ठीक है। तो ये हमारा लॉन्ग शंट कहलाता है। तो हम क्या कहते हैं, लॉन्ग शंट कंपाउंड वाउंड। ये दोनों ही कंपाउंड वाउंड कहलाएंगे, लॉन्ग शंट और ये शॉर्ट शंट, कंपाउंड वाउंड। ठीक है, ये भी कंपाउंड वाउंड है, ये भी कंपाउंड वाउंड है, लेकिन एक में शॉर्ट शंट का यूज़ करा गया है और दूसरे में किसका यूज़ किया गया है, लॉन्ग शंट का यूज़ किया गया है। ये आर्मेचर है और ये आर्मेचर करंट यहाँ पर हमें आउटपुट पर मिल रही है। ठीक है, तो ये हमारे फोर टाइप्स हैं। एक सेपरेटली एक्साइटेड, सेपरेटली एक्साइटेड मैंने मिटा दिया था, आप उसको देख लीजिए। सेपरेटली एक्साइटेड में क्या होगा, ये आर्मेचर कंडक्टर और यहाँ पर लोड कनेक्ट होगा और फील्ड वाइंडिंग के लिए सेपरेटली हम क्या करेंगे, एक्साइटेशन प्रोवाइड करेंगे। It is separately excited. ये सेपरेटली एक्साइटेड है जब फील्ड वाइंडिंग को अलग से सप्लाई दी जाती है और जो लोड करंट, जो आर्मेचर करंट है या जो जनरेटर का करंट है उसको हम केवल डायरेक्टली लोड करंट को ही दे रहे हैं, यानी जो आर्मेचर करंट है वो डायरेक्टली लोड करंट को आ रहा है। यहाँ पर फील्ड वाइंडिंग में हम सिर्फ अलग से सप्लाई देंगे, कोई भी यहाँ पर इसका जो लोड आउटपुट मिलेगा वो यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि इसकी जो फील्ड वाइंडिंग है वो एक्सटर्नली कंट्रोल कर सकते हैं, जो मैग्नेटिक फील्ड है वो एक्सटर्नली हम उसको कांस्टेंट रख सकते हैं। मैग्नेटिक फील्ड को अगर कांस्टेंट रखना है तो जनरली हम इसका यूज़ करते हैं सेपरेटली एक्साइटेड डीसी जनरेटर का। ठीक है, वैसे हम सेल्फ एक्साइटेड ज़्यादातर जो यूज़ होते हैं, मोस्टली जो यूज़ होते हैं वो सेल्फ एक्साइटेड डीसी जनरेटर, जिसमें कि सीरीज, शंट, कंपाउंड तीनों ही यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, तो ये इसके टाइप्स हैं, सेपरेटली एक्साइटेड, शंट वाउंड और ये वाला सीरीज वाउंड सेल्फ एक्साइटेड, ये दोनों कंपाउंड वाउंड, शॉर्ट शंट और लॉन्ग शंट। इसके बाद आता है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जनरेटर का, that is the EMF equation of DC generator. तो ईएमएफ इक्वेशन कितनी, कितना ईएमएफ वहाँ पर इंड्यूस हो रहा है, वो ईएमएफ इक्वेशन हम कैसे निकालेंगे, यानी जो आउटपुट पर मिलेगा हमें वोल्टेज, वो कितना आउटपुट हमें मिलेगा किसी भी डीसी जनरेटर में। तो देखिए आउटपुट वोल्टेज किस पर डिपेंड करता है, पहले वो फैक्टर देख लेते हैं कि नंबर ऑफ पोल्स वहाँ पर कितने हैं। किसी भी जनरेटर में जो नंबर ऑफ पोल्स लगे हुए हैं, जो मैग्नेटिक फील्ड वहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं वो कितने हैं, एक तो उस पर डिपेंड करेगा। दूसरा क्या है, उस पोल से फ्लक्स कितना जनरेट हो रहा है, उस फ्लक्स पर भी डिपेंड करेगा। तीसरा क्या होगा, जनरेटर को हम कितनी तेज़ी से वहाँ पर घुमा रहे हैं, यानी speed of armature in RPM, यानी यहाँ पर, और total number of armature conductors पर भी डिपेंड करेगा। तो ये यहाँ पर फैक्टर्स हमने लिए गए हैं। जो P है यहाँ पर P क्या डिनोट कर रहा है, number of poles of the machine, यानी उस जनरेटर में कितने पोल्स हैं। मशीन कहेंगे हम क्योंकि जनरेटर या मोटर दोनों ही यूज़ कर सकते हैं।
तो flux per pole in weber, एक पोल कितना फ्लक्स जनरेट कर रहा है, एक पोल कितना फ्लक्स जनरेट कर रहा है। Total number of armature conductor, कितने आर्मेचर कंडक्टर्स हैं, जो आर्मेचर हैं उसमें कितने कंडक्टर यहाँ पर यूज किए गए हैं। एन क्या है, speed of armature in RPM. RPM is the revolutions per minute. Revolutions per minute यानी एक मिनट में कितने चक्कर आर्मेचर लगा रहा है, that is the speed of armature. और ए यहाँ पर क्या है, number of parallel paths in the armature winding. Armature winding में कितने पैरेलल पाथ्स हैं। अब देखिए जो पैरेलल पाथ्स है वो डिपेंड करेगा इसका कंस्ट्रक्शन किस टाइप का है। अगर लैप वाउंड है तो ए की वैल्यू पी के बराबर होगी। अगर लैप वाउंड है, दो तरह के मेनली जो आर्मेचर कंडक्टर्स होंगे, आर्मेचर की जो वाइंडिंग होगी वो दर, दो तरह से की जाती है। एक तो लैप वाइंडिंग जिसको लैप वाउंड कहते हैं और एक वेव वाउंड कहते हैं। तो लैप वाउंड अगर है तो ए की वैल्यू पी के बराबर हो जाएगी और अगर वेव वाउंड है तो ए की वैल्यू हम टू लेंगे। ये इसके लिए कांस्टेंट वैल्यू, इसको हम अलग से नोट करके लिखा हुआ है इसीलिए कि अगर लैप वाउंड है, क्वेश्चन में दिया होगा कि लैप वाउंड है आर्मेचर या वेव वाउंड है, तो अगर लैप वाउंड है तो नंबर ऑफ पैरेलल पाथ्स किसके बराबर होंगे, नंबर ऑफ पोल्स के बराबर होंगे। जितने पोल्स होंगे उतने ही पैरेलल पाथ्स होंगे। और अगर वेव वाउंड है तो पैरेलल पाथ्स की वैल्यू टू रहेगी, फिक्स है, ठीक है। तो ये सभी यहाँ पर हमने जो पैरामीटर्स हैं उसको लिखा गया है और उसको किस से डिनोट करते हैं, किस पर ये डिपेंड करते हैं, ठीक है। अब देखिए जो ईएमएफ इक्वेशन है इसका पूरा जो अगर आपको कंप्लीट डेरिवेशन देखना है तो मैंने जो डिटेल वीडियो है इसकी उस वीडियो में आप देख सकते हैं। जो इसकी डिटेल वीडियो जो हमने डाली थी, जो हर एक यूनिट की हर एक टॉपिक वाइज जो चल रही है, यानी One Shot से अलग जो डिटेल वीडियो है आप वो देख सकते हैं जा करके। यहाँ पर हम डेरिवेशन यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। जो डेरिवेशन करके जो फाइनल रिजल्ट आएगा वो कितना आएगा वो देखते हैं। तो जो ईएमएफ आएगी फाइनल डेरिवेशन करके वो कितनी आएगी, E equals to P phi N by sixty into Z upon A. ये इसका लिखने का तरीका है। P phi N by sixty, sixty से डिवाइड करेंगे। फाई यहाँ पर क्या है, नंबर ऑफ रिवोल्यूशंस है, सॉरी फाई क्या है, फ्लक्स है, पी यहाँ पर नंबर ऑफ पोल्स है और एन क्या है, speed of armature in RPM. And RPM में स्पीड है तो इसको हम सिक्सटी से डिवाइड कर देंगे तो ये स्पीड आ जाएगी किसमें, आरपीएस में, रिवोल्यूशन पर सेकंड में आ जाएगी। और यहाँ पर जेड अपॉन ए हो जाएगा। जेड यहाँ पर क्या है, total number of armature conductors and A क्या है, नंबर ऑफ पैरेलल पाथ्स। तो ये फॉर्मूला हमें डिराइव करना है। ये डेरिवेशन आप डिटेल वीडियो में जा करके देख सकते हैं। ये इसकी ईएमएफ इक्वेशन कहलाती है किसी डीसी जनरेटर की, ठीक है। देखिए इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हैं जो यहाँ पर दिए गए हैं, मैं आपको समझा देता हूँ कि इसको कैसे करेंगे, कौन कौन सी वैल्यूज यहाँ पर रखी हुई है। An eight pole lap wound, देखिए लैप वाउंड है तो लैप वाउंड के लिए मैंने बताया है कि लैप वाउंड के लिए क्या करेंगे। देखिए दो तरह से लैप वाउंड है तो ए की वैल्यू पी के बराबर होगी और अगर वेव वाउंड है तो ए की वैल्यू टू के बराबर होगी। तो लैप वाउंड यहाँ पर दिया हुआ है तो लैप वाउंड का मतलब ए की वैल्यू कितनी किसके बराबर होगी, नंबर ऑफ पोल्स के बराबर होगी।
नंबर ऑफ पोल्स के बराबर होगी। और P की वैल्यू कितनी दी हुई है, हैज़ 960 कंडक्टर्स। ये Z की वैल्यू दी हुई है, Z की वैल्यू कितनी दी हुई है, 960 conductors. A flux of 40 milli weber, flux दिया हुआ है मिली वेबर में, यानी मिली वेबर को वेबर में कन्वर्ट करेंगे तो फाई की वैल्यू दी हुई है 40 मिली वेबर, तो मिली वेबर को हम कन्वर्ट करें अगर वेबर में तो ten to the power minus three weber में कन्वर्ट हो जाएगा। तो फ्लक्स कितना जनरेट हो रहा है, 40 into ten to the power minus three weber का फ्लक्स यहाँ पर जनरेट हो रहा है। ए की वैल्यू कितनी है, पी के इक्वल है, और जेड कितना है, 960 है। ए की वैल्यू पी के इक्वल क्यों करी, क्योंकि ये लैप वाउंड है, ठीक है। Flux per pole and is driven at 400 RPM, ये 400 आरपीएम से इसको ड्राइव किया जा रहा है, यानी एन कितना है यहाँ पर 400 आरपीएम है। आरपीएम में ही हमें रखना है एन की वैल्यू को। अब देखो नंबर ऑफ पोल्स यहाँ पर स्टार्टिंग में दिए हुए हैं एन एट पोल, ये क्या है, नंबर ऑफ पोल्स है। तो लैप वाउंड है तो P की वैल्यू A के बराबर होगी और P की वैल्यू कितनी है 8। नंबर ऑफ पोल्स कितने यहाँ पर दिए हुए हैं, 8 के इक्वल है, और A की वैल्यू भी क्या रखेंगे, 8 के इक्वल रखेंगे। Find the EMF generated, find the EMF generated. तो हम यहाँ पर ईएमएफ जनरेटेड निकाल सकते हैं, फॉर्मूला हमें पता है। देखिए फॉर्मूला क्या है इसका, P phi N by sixty into Z upon A, P phi N by sixty into Z upon A. तो ईएमएफ कितना हो जाएगा इसका, P phi N by sixty into Z upon. अब देखो P की वैल्यू यहाँ पर किसके इक्वल है, 8, इनकी वैल्यूज रख देते हैं 8। फाई की वैल्यू कितनी है, 40 into ten to the power minus three, forty into ten to the power minus three. Number of turns, number of turns यहाँ पर दिए हुए हैं 400 आरपीएम, यानी नंबर ऑफ टर्न्स, सॉरी जो स्पीड है 400 RPM revolution per minute divide by 60, 60 से डिवाइड करेंगे, और ये Z अपॉन ए, Z की वैल्यू कितनी है 960, Z की वैल्यू कितनी है 960, और A की वैल्यू किसके बराबर लेंगे, P के बराबर। तो A की वैल्यू भी यहाँ पर 8 रखेंगे, P की वैल्यू 8 रखी, A की वैल्यू भी 8 रखेंगे। तो देखो अगर लैप वाउंड है तो P और A कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ पर लैप वाउंड है तो P और A यहाँ पर डायरेक्टली कैंसिल हो जाएंगे, तो क्योंकि दोनों इक्वल रहेंगे तो इसका कोई मतलब नहीं रहेगा यहाँ पर, ठीक है। तो इसको हम कट कर सकते हैं। देखिए P यहाँ पर ये 8 से 8 कनेक्ट हो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर हम 60 से अगर 96 को डिवाइड करें तो कितना हो जाएगा, 16 आ जाएगा। ये कितना आ जाएगा यहाँ पर, 16 आ जाएगा, यानी इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पर।
ये सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है। अब इसकी मल्टीप्लाई कर लीजिए, कितना हो जाएगा ये इक्वल्स टू, ये फोर इंटू फोर हो जाएगा सिक्सटीन, तीन जीरो यहाँ पर आ जाएंगे, तीन zero sixteen thousand, sixteen thousand into ten to the power minus three, ठीक है। अब ये सिक्सटीन ये वाला है, ये भी यहाँ पर मल्टीप्लाई में आएगा। अब देखो तीन जीरो और ये ten to the power minus three, तो ये तो एक आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो कितना बचेगा सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन यानी टू फिफ्टी सिक्स, दो सौ छप्पन वोल्ट यहाँ पर हमें आउटपुट पर मिल जाएगा। It is the output E M F the DC generator, ठीक है। तो उम्मीद है क्लियर हुआ होगा आपको ये क्वेश्चंस। देखो इसमें एट पोल दिए हुए हैं तो P की वैल्यू एट है, लैप वाउंड है तो A की वैल्यू भी एट रख दी यहाँ पर, नाइन सिक्सटी कंडक्टर्स हैं तो Z की वैल्यू यहाँ पर नाइन सिक्सटी रख दी, nine sixty conductors. Flux per pole यहाँ पर कितना है फोर्टी मिली वेबर, तो forty into ten to the power minus three flux की वैल्यू रख दी। और इसका जो रोटेशन स्पीड है फोर हंड्रेड आरपीएम, एन की वैल्यू फोर हंड्रेड रख दी यहाँ, ठीक है। अब हमें ई की वैल्यू निकालनी है, तो ई की value P phi N divide by sixty into Z by A से इसको हम करेंगे। तो P की वैल्यू एट रखी, फाई की value forty into ten to power minus three, N की value four hundred divide by sixty into Z by A, nine sixty Z की वैल्यू और ए की वैल्यू एट, तो एट से एट कैंसिल, यहाँ पर सिक्सटी से इसे डिवाइड करेंगे सिक्सटीन आ जाएगा, और सिक्सटीन की मल्टीप्लाई करेंगे इससे तो कितना आ जाएगा ये टू फिफ्टी सिक्स, तीन जीरो यहाँ पर ten to the power minus three से कैंसिल हो गया, तो ये हमारा आंसर आएगा। तो इसी तरह से बाकी के क्वेश्चंस भी होंगे, यहाँ पर बाकी के क्वेश्चंस आगे दिए हुए हैं, आप कर सकते हैं। जैसे ये क्वेश्चन है ए फोर पोल डीसी मशीन, यहाँ पर नंबर ऑफ पोल्स कितने हैं, फोर हैं, मैं लिख देता हूँ वैल्यू, पी की वैल्यू यहाँ पर फोर है। DC machine is having five hundred wave wound. अब देखो लैप वाउंड में क्या होता है, पी की वैल्यू ए के बराबर होती है, लेकिन वेव वाउंड में क्या होता है, ए की वैल्यू किसके बराबर होगी, टू के बराबर हो जाएगी। तो वेव वाउंड यहाँ पर दिया हुआ है, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू के बराबर हो जाएगी। Having 500 wave wound conductor, ये 500 तो जेड की वैल्यू है, जेड की वैल्यू कितनी है 500, Z is equal to 500, लेकिन वे, वेव वाउंड भी साथ में लिखा हुआ है, तो ए की वैल्यू कितनी हो गई, टू हो गई। अगर वेव वेव टाइप की वाइंडिंग है, वेव वाउंड है, तो क्या होगा, टू हो जाएगी ए की वैल्यू। अगर लैप वाइंडिंग है तो ए की वैल्यू पी के बराबर लेंगे, ठीक है। तो जेड कितना है 500। उसके बाद लिखा हुआ है रनिंग एट 1000 आरपीएम, 1000 आरपीएम से रन कर रहा है, यानी रोटेशन स्पीड 1000 है, तो इसको एन से लिखेंगे, एन की वैल्यू यहाँ पर दे रखी है 1000 आरपीएम। फ्लक्स पर पोल कितना है 30 मिली वेबर। अब देखो मिली वेबर को वेबर में कन्वर्ट करेंगे तो 30 into ten to the power minus three, तो फ्लक्स की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी 30 into ten to the power.
minus three weber. ये फ्लक्स पर पोल आ गया इसका। इसके बाद what will be the voltage induce in the armature winding. EMF induce आपको निकालना है या वोल्टेज इंड्यूस निकालना है। तो ईएमएफ की इक्वेशन हमने लिखी थी P phi N by sixty into Z upon P phi N by sixty into Z upon A. तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। पी की वैल्यू फोर रखेंगे, ए की वैल्यू टू रखेंगे, फाइव की वैल्यू कितनी है thirty into ten to the power minus three, Z की वैल्यू फाइव हंड्रेड, एन की वैल्यू वन थाउजेंड। तो इस क्वेश्चन को आप अपने आप सॉल्व करिए, ठीक है। इसी तरह से आगे के क्वेश्चंस भी हैं, ये भी इसी तरह से होगा। एक और क्वेश्चन है, तो ये आपको एज ए होमवर्क करना है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, that is the DC motor, introduction to DC motor. तो मोटर क्या होता है? जनरेटर तो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, लेकिन मोटर का काम क्या होता है, जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी या इलेक्ट्रिकल पावर है उसको किस में किसमें कन्वर्ट करता है, मैकेनिकल एनर्जी या मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रिकल सिस्टम है बेसिक, जो electro mechanical energy conversion, that is motor. ये मोटर लगा हुआ है, इसको हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी दे रहे हैं या इलेक्ट्रिकल पावर। तो कितनी इलेक्ट्रिकल पावर दे रहे हैं, ई इंटू आई यहाँ पर इलेक्ट्रिकल पावर दे रहे हैं, और हमें जो आउटपुट पावर मिल रही है वो mechanical power in omega into T मिलेगी यहाँ पर, that is the mechanical system. अब ये मैकेनिकल सिस्टम कोई भी हम लोड यहाँ पर मैकेनिकली इससे कोई ड्राइव कर सकते हैं, मोटर की हेल्प से किसी भी आप मशीन को ड्राइव कर सकते हैं। जनरली जो इंडस्ट्रीज़ वगैरह होती हैं तो वहाँ पर मोटर का बहुत ज़्यादा रोल प्ले होता है, ठीक है। ये इसका कंस्ट्रक्शन है। तो आप कंस्ट्रक्शन तो बिल्कुल सेम है, जो हमने डीसी जनरेटर का कंस्ट्रक्शन पढ़ा वही सेम कंस्ट्रक्शन डीसी मोटर का भी है। आप डायग्राम भी देख सकते हैं, डायग्राम वही वाला डायग्राम है सेम जो हमने डीसी जनरेटर के लिए यूज़ किया था। यहाँ पर योक है जो आउटर पार्ट है इसका, जो मैकेनिकल स्ट्रेंथ इसको प्रोवाइड कराता है, उसके अंदर पोल्स हो जाएंगे, पोल शू हो जाएगा और ये फील्ड वाइंडिंग हो जाएगी, ठीक है। तो ये पार्ट जो है इसका स्टेटर पार्ट है, और फिर ये रोटेटिंग पार्ट जो होगा जिसको हम रोटर कहते हैं, तो उसमें क्या होगा, आर्मेचर होगा, आर्मेचर कंडक्टर्स होंगे और ये कम्यूटेटर्स रहेंगे यहाँ पर, ठीक है, ब्रश रहेंगे, ठीक है। तो ये सारा इसका जो कंस्ट्रक्शन है वो सेम है, चाहे वो डीसी जनरेटर हो या डीसी मोटर हो, दोनों का कंस्ट्रक्शन सेम है, बस वर्किंग में थोड़ा सा चेंज है, वर्किंग डिफरेंट है। अब देखिए प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन, जो मोटर है उसका प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन क्या है, जस्ट अपोजिट है जनरेटर से। जैसे कि जनरेटर में क्या होता है, एक कंडक्टर को हम क्या करते हैं, मैकेनिकली सप्लाई देते हैं, मैकेनिकल पावर देते हैं, और वो कंडक्टर मूव करता है, उस पावर से कंडक्टर मूव करता है। किसमें मूव कराया जाता है, एक मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराया जाता है, और जब किसी कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराते हैं तो वहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है। अब देखिए इसमें क्या होगा, जो मोटर है, मोटर का प्रिंसिपल थोड़ा सा डिफरेंट है।
मोटर में जो कंडक्टर लिया जाता है वो कंडक्टर करंट कैरिंग कंडक्टर होता है और उसको किसी मैग्नेटिक फील्ड में रख देते हैं। तो जब कोई कंडक्टर करंट कैरिंग कंडक्टर जिसके अंदर करंट फ्लो हो रही है और उसको किसी मैग्नेटिक फील्ड में रख देते हैं, उस मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस कर देते हैं, तो उस कंडक्टर पर एक फोर्स लगने लगता है, ठीक है। और वो जो फोर्स है उस कंडक्टर को क्या करता है, रोटेट कराता है। इसी को हम फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल भी कहते हैं। यानी फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल जो है वो मोटर के अंदर यूज़ होता है और जो फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल है वो क्या होता है, जनरेटर में यूज़ होता है। तो force on the current carrying conductor placed in a magnetic field, यानी किसी भी कंडक्टर, कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर है, अगर किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है तो उस पर एक फोर्स लगता है। कितना फोर्स लगता है, I L B sine theta. कितना फोर्स लगता है, I L B sine theta. I is the current, L is the length, B is the magnetic field and theta is the angle between the conductor and the magnetic field, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर तो देखते हैं, the operation of a DC motor is based on the principle that when a current carrying conductor is placed in a magnetic field a mechanical force is experienced by it. यानी अब हमें कंडक्टर को तो मूव मैकेनिकली नहीं कराना, कंडक्टर जो है वो अब मूव करेगा किसकी वजह से, इलेक्ट्रिकल पावर की वजह से। यानी किस वजह से मूव कर रहा है वहाँ पर, जब कंडक्टर में करंट फ्लो करा रहे हैं तब वहाँ पर कंडक्टर वहाँ पर मूव करेगा, ठीक है। The direction of this force is determined by the Fleming's left hand rule. इसकी जो डायरेक्शन है वो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से फाइंड करते हैं। अब देखो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल क्या है, इसको भी समझ लेते हैं। ये जो फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल है, जिस तरह से आपने राइट हैंड रूल पढ़ा था इसी तरह से लेफ्ट हैंड रूल है। यहाँ पर हम अपने लेफ्ट हैंड का यूज़ करेंगे, यानी तीनों फिंगर्स, वही तीनों फिंगर रहेंगी जो राइट हैंड में थी। ये फोर फिंगर, ये मिडिल फिंगर और ये थंब, इन तीनों को अगर हम इस तरह से स्ट्रेच करें कि तीनों क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर हो। थंब इस तरफ है, यानी थंब और फोर फिंगर के बीच में भी 90 डिग्री का एंगल, मिडिल फिंगर और फोर फिंगर के बीच में भी 90 डिग्री का एंगल, और इन दोनों के बीच में भी 90। तो ये अगर 90 डिग्री का एंगल पर है तो ये म्यूचुअली परपेंडिकुलर कहलाती है। अब इस केस में ये फोर फिंगर तो किसको रिप्रेजेंट करेगी, मैग्नेटिक फील्ड को, और मिडिल फिंगर करंट को। यानी अगर हम फोर फिंगर को मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में रखें और मिडिल फिंगर को करंट की डायरेक्शन में रखें तो जो थंब होगा वो फोर्स की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। थंब किस डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है, फोर्स की डायरेक्शन को। यानी कोई कंडक्टर ऐसे रखा हुआ है, करंट इसमें आउटवर्ड फ्लो हो रही है, यानी ये कंडक्टर रखा हुआ है, करंट आउटवर्ड है और मैग्नेटिक फील्ड इस तरफ है टुवर्ड्स राइट, तो इस पर जो फोर्स लगेगा वो अपवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। फोर्स किस तरफ लगेगा, अपवर्ड डायरेक्शन में, ऊपर की तरफ लगेगा। आप लेफ्ट हैंड रूल से यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर नॉर्थ पोल है मैग्नेट का, ये साउथ पोल, यानी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन इस तरफ है और यहाँ पर ये कंडक्टर रखा हुआ है। अभी कंडक्टर में कोई करंट फ्लो नहीं हो रही। आप यहाँ देख सकते हैं ये डॉट जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो करंट की डायरेक्शन आउटवर्ड रिप्रेजेंट कर रहा है और ये जो क्रॉस रिप्रेजेंट कर रहा है वो करंट की डायरेक्शन इनवर्ड रिप्रेजेंट कर रहा है।
तो हम आउटवर्ड डायरेक्शन अगर देखें तो ये आउटवर्ड डायरेक्शन रिप्रेजेंट कर रहा है करंट की और ये मैग्नेटिक फील्ड है। तो इस कंडक्टर पर हम फोकस करते हैं तो इस पर जो फोर्स लगेगा वो ऊपर की तरफ लगेगा। आप देख सकते हैं इस कंडक्टर पर जो फोर्स लगेगा वो ऊपर की तरफ फोर्स लगेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कंडक्टर पर जो फोर्स लग रहा है वो ऊपर की तरफ है, क्योंकि करंट इसमें आउटवर्ड है, मैग्नेटिक फील्ड टुवर्ड्स राइट है और जो फोर्स है वो ऊपर की तरफ लग रहा है। ठीक है, इसके बाद जो दूसरा कंडक्टर है, सेकंड कंडक्टर, तो उसमें जो करंट की डायरेक्शन है वो अपोजिट हो गई है, रिवर्स हो गई है। तो हम करंट की डायरेक्शन को अगर रिवर्स करें, इन्वर्ट कर दें, तो फोर्स डाउनवर्ड हो जाएगा। थंब की डायरेक्शन हमारी डाउनवर्ड आ रही है, मैग्नेटिक फील्ड सेम डायरेक्शन में है और करंट इनवर्ड है। देखिए जो क्रॉस होता है ये इनवर्ड को शो करता है, यानी इनवर्ड, इनवर्ड डायरेक्शन को शो करता है, और जो डॉट होता है वो आउटवर्ड को शो करता है। ये किसको शो कर रहा है? आउटवर्ड डायरेक्शन को शो कर रहा है। तो क्रॉस इनवर्ड डायरेक्शन को शो कर रहा है, डॉट आउटवर्ड डायरेक्शन को शो कर रहा है। तो यहाँ पे डॉट लगा है, इसका मतलब करंट आउटवर्ड डायरेक्शन में, तो मैग्नेटिक फील्ड तो उसी डायरेक्शन में, ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हमने यही वाली ले रखी है towards right. Magnetic field north pole से साउथ पोल की तरफ यानी टुवर्ड्स राइट है, लेकिन कंडक्टर में करंट एक में आउटवर्ड है, दूसरे में इनवर्ड है। तो जिस कंडक्टर में करंट आउटवर्ड है वहाँ पर फोर्स लग रहा है ऊपर की तरफ, और जिस कंडक्टर में करंट इनवर्ड है वहाँ फोर्स लग रहा है नीचे की तरफ। तो अगर इस कंडक्टर को आप ऐसे समझ लें कि एक कॉइल, एक किसी जो एक्सिस है किसी रॉड के ऊपर अगर वाउंड कर दें तो वहाँ पर क्या होगा, एक एंड इसका ऊपर की तरफ जाएगा और एक एंड इसका नीचे की तरफ, यानी ये इसको ऐसे रोटेट करा रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको रोटेट करा रहा है। यानी यहाँ पर एक टॉर्क डेवलप होगा जो इसको ऐसे रोटेट कराएगा। यानी ये जो कंडक्टर है इस पर फोर्स ऊपर की तरफ लगेगा इस कंडक्टर पर, और यहाँ जो कंडक्टर है इस पर फोर्स नीचे की तरफ लगेगा। तो अगर ये इसकी एक्सिस कर दें, सेंट्रल एक्सिस, तो ये ऐसे रोटेट करता जाएगा। तो यही रोटेशन हमें चाहिए होता है मोटर के अंदर। इलेक्ट्रिक सप्लाई दे करके जो शाफ्ट है उसकी वो रोटेट करने लगती है और उससे हमें मैकेनिकल आउटपुट पावर मिलती है। ठीक है, तो बेसिक प्रिंसिपल मोटर का यही है कि कोई कंडक्टर अगर रखा जाए उसमें तो उस कंडक्टर पे क्या हो जाए, फोर्स अप्लाई हो जाए, और वो फोर्स जो है वो किसमें कन्वर्ट कर देता है, वहाँ से टॉर्क प्रोड्यूस कर देता है। ठीक है, it is the basic principle of operation of the motor. आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ अब देखो जो आर्मेचर में जो कंडक्टर्स लगे होते हैं, आर्मेचर के कंडक्टर्स ही यहाँ पर रिप्रेजेंट किए गए हैं। इसको इस तरह से सेट करते हैं कि यहाँ पर जब ये इस पोजीशन में होता है, एक तरफ नॉर्थ पोल और इस तरफ साउथ पोल, तो ये वाले जो कंडक्टर्स हैं इसमें करंट की डायरेक्शन एक तरफ होती है और दूसरे वाले में करंट की डायरेक्शन क्या होती है, आउटवर्ड होगी। यानी इधर इनवर्ड, अगर इधर इनवर्ड है तो इधर आउटवर्ड है तो इधर क्या होगी, इनवर्ड। ये जो डॉट है वो आउटवर्ड रिप्रेजेंट कर रहा है और ये क्रॉस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, इनवर्ड डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये वाले जो कंडक्टर्स हैं इसमें फोर्स किस तरफ लग रहा है, ऊपर की तरफ। ये जो कंडक्टर्स हैं यहाँ पर जो फोर्स लग रहा है वो किस तरफ लग रहा है, ऊपर की तरफ। आप देख सकते हैं यहाँ पर।
इन कंडक्टर्स में, इसमें भी फोर्स ऊपर की तरफ, वैसे यहाँ पर तो ये ऊपर आ गया ना पैरेलल, इस पर जो फोर्स लगेगा ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा है। जितने भी कंडक्टर्स हैं इन सभी में फोर्स कहाँ लग रहा है, ऊपर की तरफ लग रहा है। और जितने ये वाले कंडक्टर्स हैं इस तरफ के, उन सभी में जो फोर्स लग रहा है वो नीचे की तरफ लग रहा है, डाउनवर्ड लग रहा है, ठीक है। तो ये कंडक्टर्स क्या होंगे, ये इसको रोटेट कराएंगे डाउनवर्ड की तरफ और ये कंडक्टर्स इसको ऐसे, तो यहाँ पर एक क्लॉकवाइज टॉर्क हमें यहाँ पर मिलेगा। इस मोटर में क्या मिलेगा, क्लॉकवाइज टॉर्क यहाँ पर हमें मिलता है आउटपुट पर। अब यहाँ पर बैक ईएमएफ एक टर्म है। बैक ईएमएफ क्या होता है, देखिए जब मोटर रोटेट होता है तो वो एज ए जनरेटर भी काम करेगा, क्योंकि उसके अंदर जो कॉइल्स हैं वो मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट हो रही हैं। तो जब मोटर रोटेट हो रहा है, मोटर के जो आर्मेचर है, आर्मेचर कंडक्टर्स रोटेट हो रहे हैं, तो आर्मेचर कंडक्टर को हमने करंट सप्लाई दी है, उस करंट की वजह से वो मैग्नेटिक फील्ड में रखे होने की वजह से उस पर फोर्स लगता है और जिसकी वजह से क्या होता है, टॉर्क प्रोड्यूस होता है और वो रोटेट होने लगता है। लेकिन जब आर्मेचर कंडक्टर्स जिसमें करंट फ्लो रहा है वो रोटेट हो रहे हैं, तो वो वहाँ पर क्या होगा, एक ईएमएफ भी इंड्यूस होगा, यानी एज ए जनरेटर भी वहाँ पर क्या हो रहा है, काम कर रहा है। यानी वहाँ पर क्या हो रहा है, कंडक्टर्स जब मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट करेंगे तो वहाँ पर क्या होगा, उसमें ईएमएफ भी इंड्यूस होगा। उस ईएमएफ को हम क्या कहते हैं, बैक ईएमएफ कहते हैं। देखिए जनरेटर में आपने देखा था, जनरेटर में हम क्या कर रहे थे, कंडक्टर्स को रोटेट करा रहे थे। जनरेटर्स में हम क्या कर रहे थे, कंडक्टर्स को रोटेट करा रहे थे और कंडक्टर्स को रोटेट करा के वहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस हो रहा था। ये जो कंडक्टर्स हैं इसको रोटेट करा रहे हैं, तो जब ये कंडक्टर रोटेट हो रहा था तो वहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस हो रहा था। तो सेम थिंग यहाँ पर भी हो रही है, सेम थिंग क्या हो रहा है यहाँ पर भी हो रही है। जो मोटर है वहाँ पर भी सेम थिंग हो रही है, जो कंडक्टर्स हैं उसको हम रोटेट करा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कंडक्टर जो रोटेट हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है, फील्ड वाइंडिंग की वजह से हो रहा है। जो फील्ड वाइंडिंग है और जो इलेक्ट्रिक करंट है उसकी वजह से कंडक्टर रोटेट हो रहा है। अब ये जो रोटेटिंग कंडक्टर है इसके अंदर जो होगा ईएमएफ इंड्यूस होगा या नहीं होगा। कंडक्टर्स तो वहाँ भी रोटेट हो रहे थे जनरेटर में और यहाँ भी कंडक्टर्स रोटेट हो रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड वहाँ भी थी, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ भी है, तो यहाँ पर भी ईएमएफ इंड्यूस होता है जैसा कि जनरेटर में होता है, सेम ईएमएफ यहाँ पर भी इंड्यूस होता है। उसी ईएमएफ को हम क्या कहते हैं, बैक ईएमएफ कहते हैं। देखो इसकी डेफिनेशन देख लो, when the current is supplied to the armature conductor, when the current is supplied to the armature conductor placed in the main magnetic field, यानी जो आर्मेचर कंडक्टर है जब उसमें सप्लाई दी जाती है जो कि मेन मैग्नेटिक फील्ड में रखे हुए हैं, टॉर्क डेवलप, टॉर्क डेवलप होता है, यानी फोर्स लगता है और उस फोर्स की वजह से एक टॉर्क डेवलप होता है।
Which rotates the armature conductor. Armature conductor क्या होता है, रोटेट होने लगता है। अब देखो simultaneously the armature conductor cut across the magnetic field, यानी जब आर्मेचर कंडक्टर रोटेट करेंगे, भले ही उसमें करंट फ्लो हो रही है, लेकिन जब वो रोटेट करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड को क्रॉस करेंगे, और जब भी कोई कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड को क्रॉस करता है तो वहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस होता है। ये प्रिंसिपल है जनरेटर का, ठीक है, जनरेटर का प्रिंसिपल है। तो आर्मेचर कंडक्टर तो मोटर में भी क्रॉस कर रहे हैं, इसका मतलब क्या होगा, an EMF is induced in this conductor also, यानी उस कंडक्टर में भी ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा जैसा कि जनरेटर में होता था। The direction of this induced EMF in the armature conductor is determined by the Fleming's right hand rule. इसकी डायरेक्शन जो हम निकालते हैं वो किस किससे निकालते हैं, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल से हम इसकी डायरेक्शन फाइंड कर सकते हैं। It is opposite to the direction of applied voltage. ये जो डायरेक्शन निकल कर आती है ये अप्लाइड वोल्टेज की अपोजिट होती है, ठीक है। जो ईएमएफ इंड्यूस होगा किसी भी जनरेटर के अंदर, वो जो जनरेटर उसकी जो डायरेक्शन होगी वो अप्लाइड वोल्टेज के क्या रहेगी, अपोजिट होती है, ठीक है। Hence it is called the back EMF, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, बैक ईएमएफ इसको हम कहते हैं, ठीक है। इसकी जो वैल्यू होती है it is given by E B equals to V minus I A R A. अब यहाँ पर आई ए क्या है, आर्मेचर करंट है, R A is the armature resistance, ठीक है। आई ए इज द, यहाँ पर लिख लीजिए आप, where I A is the armature current, armature current and R A is the armature resistance, armature resistance, ठीक है। It is also known as voltage equation of DC motor, इसको हम वोल्टेज इक्वेशन भी कहते हैं, ठीक है। ये वाली जो इक्वेशन है E B equals to V minus I A R A, इसको हम वोल्टेज इक्वेशन भी कहते हैं। ई बी यहाँ पर बैक ई एम एफ है, V is the applied voltage, I A is the armature current and R A is the armature resistance. तो इसको हम voltage equation of DC motor भी कहते हैं। The current flowing through the armature is given by the relation, इसी से हम करंट फ्लोइंग भी निकाल सकते हैं। यानी अगर हमें आई ए की वैल्यू फाइंड करनी है तो इस वी को हम इधर ले जाएंगे तो ई बी माइनस ये हो जाएगा वी माइनस ई बी, यानी आई ए आर ए को इधर ले गए, ई बी को इधर ले जाएंगे तो V minus E B upon R A. तो यहाँ से हम करंट की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। आर्मेचर करंट इस इक्वेशन से हम फाइंड कर सकते हैं। जो वोल्टेज इक्वेशन से, voltage equation of DC motor है, उसी से हम आर्मेचर करंट की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। ये इसका बेसिक डायग्राम यहाँ पर दिया गया है। आप देख सकते हैं ई बी यहाँ पर ई एम एफ इंड्यूस है, जो बैक ई एम एफ इंड्यूस हो रहा है यहाँ पर इसके अंदर आर्मेचर के अंदर। R A is the resistance of armature, I A is the armature current. देखो आर्मेचर करंट की जो डायरेक्शन है वो इनटू द आर्मेचर है, आर्मेचर की करंट की डायरेक्शन इनटू द आर्मेचर है, डाउनवर्ड है, और जो बैक ईएमएफ का जो डायरेक्शन है वो अपवर्ड है, यानी जो ईएम बैक ईएमएफ की वजह से जो करंट फ्लो होगी वो अपवर्ड डायरेक्शन में। तो बैक ईएमएफ किसका अपोज कर रहा है यहाँ पर, अप्लाइड वोल्टेज का। अप्लाइड वोल्टेज का अपोज करता है बैक ईएमएफ, ठीक है। जो बैक ईएमएफ की डायरेक्शन होती है वो अप्लाइड वोल्टेज के अपोजिट होती है। अब टाइप्स ऑफ डीसी मोटर, देखो जिस तरह से टाइप्स ऑफ डीसी जनरेटर पढ़े हैं उसी तरह से टाइप्स ऑफ डीसी मोटर है। आपने देखा था वहाँ पर सेल्फ एक्साइटेड, सेपरेटली एक्साइटेड दोनों ही तरह के डीसी जनरेटर थे। उसमें भी क्या था, सीरीज वाउंड, शंट वाउंड और कंपाउंड वाउंड। तो उसी तरह से यहाँ पर हम यूज़ करते हैं सेपरेटली एक्साइटेड डीसी मोटर। देखो सेपरेटली एक्साइटेड यानी एक्साइटेशन यहाँ पर जो हो रहा है वो फील्ड वाइंडिंग का सेपरेटली हो रहा है, फील्ड वाइंडिंग को अलग से सप्लाई दी जा रही है और जो आर्मेचर है उसको अलग से सप्लाई दी जाएगी। यानी आर्मेचर को सप्लाई अलग वोल्टेज से दे रहे हैं, वी वोल्ट से यहाँ पर दे रहे हैं, आर्मेचर करंट अलग सप्लाई से दिया जा रहा है और जो फील्ड को एक्साइट किया जा रहा है उसके लिए अलग सप्लाई दी जा रही है। तो ये क्या होगा, सेपरेटली एक्साइटेड डीसी मोटर होगा। लेकिन अगर हम फील्ड वाइंडिंग और आर्मेचर की जो वाइंडिंग है उसको दोनों को सप्लाई सेम सोर्स से देंगे तो वो क्या हो जाएगा, सेल्फ एक्साइटेड हो जाएगा। यानी self excited shunt motor, self excited shunt motor. यानी यहाँ पर क्या हो रहा है, जो सप्लाई वोल्टेज है, सप्लाई वोल्टेज हमने क्या, दोनों को हमने फील्ड को और आर्मेचर दोनों को हमने शंट में कनेक्ट किया है। ये फील्ड वाइंडिंग है और ये आर्मेचर वाइंडिंग है, दोनों को पैरेलल में कनेक्ट किया है और दोनों को एक ही सोर्स से यहाँ पर वी सोर्स से यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। तो ये क्या होगा, सेल्फ एक्साइटेड शंट मोटर होगा। यहाँ पर जो टोटल जो करंट है, लोड करंट, वो दो जगह डिवाइड होगी, एक तो आर्मेचर करंट में और एक शंट करंट। आर्मेचर और शंट करंट दो जगह यहाँ पर ये लोड करंट इसकी डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है सेल्फ एक्साइटेड सीरीज मोटर। आप देख सकते हैं सेल्फ एक्साइटेड सीरीज मोटर, यहाँ पर जो फील्ड वाइंडिंग है आर एफ, ये यहाँ पर इसके सीरीज में कनेक्टेड है। यानी जो आर्मेचर और फील्ड वाइंडिंग है दोनों को जो सप्लाई दी जा रही है सीरीज में कनेक्ट करके एक सिंगल सोर्स से इसको सप्लाई दे रहे हैं वी सोर्स से। तो जो करंट आर्मेचर के अंदर जाएगी वही करंट फील्ड में भी जाएगी, यानी जो लोड करंट होगी वो फील्ड करंट के, फील्ड वाइंडिंग करंट के और आर्मेचर के दोनों के इक्वल रहेगी, ठीक है। तो ई बी आई यहाँ क्या है, बैक ई एम एफ इंड्यूस हो रहा है, आर ए यहाँ पर क्या है, इसकी armature resistance. It is the self excited series motor. Self excited compound में दोनों ही यूज़ करेंगे, यानी सीरीज भी यूज़ करते हैं और शंट भी यूज़ करते हैं। यहाँ पर आर एफ यहाँ पर हमने सीरीज में भी लगाया है फील्ड वाइंडिंग को, और फील्ड वाइंडिंग को हमने शंट में भी, यानी ये शंट में लगा हुआ है, ये शंट वाइंडिंग है और ये क्या है, सीरीज वाइंडिंग है।
ठीक है, ये सीरीज है, आर्मेचर और फील्ड दोनों सीरीज में कनेक्टेड है और यहाँ पर आर्मेचर क्या है, इसके शंट में कनेक्टेड है। सप्लाई वोल्टेज हमने वी दिया हुआ है, दो, सभी को फील्ड वाइंडिंग को और जो आर्मेचर वाइंडिंग है दोनों को हमने एक ही सप्लाई से जोड़ा गया है। यहाँ पर सीरीज में भी है फील्ड वाइंडिंग और शंट में भी है। तो ये होगा कंपाउंड वाउंड मोटर। यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये वाला जो है लॉन्ग शंट कहलाएगा। ये शंट अगर यहाँ पर है, शंट वाइंडिंग अगर यहाँ पर कनेक्टेड है तो लॉन्ग शंट, इसी को हम शॉर्ट शंट भी बना सकते हैं ये वाली वाइंडिंग यहाँ कनेक्ट करके। ठीक है, देखिए यहाँ पर नहीं दिया, लेकिन इसको हम शॉर्ट शंट भी बना सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये, ये तो लॉन्ग शंट है, it is the long shunt, it is long shunt compound wound. अगर हमें शॉर्ट शंट बनाना है तो हम क्या करेंगे, ये जो आर्मेचर है पहले इससे हम क्या कर देंगे, फील्ड वाइंडिंग को कनेक्ट कर देंगे। पहले फील्ड वाइंडिंग को कनेक्ट कर देंगे, बाद में हम सीरीज वाले वाइंडिंग को कनेक्ट करेंगे और यहाँ पर सप्लाई वोल्टेज दे देंगे। ठीक है, तो ये होगा सीरीज, ये शंट होगा और ये क्या होगा, सीरीज। तो ये शॉर्ट शंट हो जाएगा, it is called the short shunt. ठीक है, इस E B back E M F and R A. तो यहाँ पर सीरीज वाइंडिंग, यहाँ पर शंट वाइंडिंग, लेकिन इसमें क्या अंतर है, यहाँ पर हमने क्या कर रखा था, ये जो लॉन्ग शंट है उसमें तो शंट को हमने क्या कर रखा था, डायरेक्टली सप्लाई से जोड़ा हुआ था और फिर सीरीज को हमने क्या करा था, इसके यहीं पर ही एंड कर दिया था। यहाँ पर क्या है, डायरेक्टली हमने सप्लाई से सीरीज को जोड़ा है और फिर उसके बाद शंट को ब्रेक किया है। ठीक है, it is called the short shunt, it is called the long shunt. यानी जो टाइप्स हैं वो दोनों में सेम है, जो डीसी जनरेटर है और डीसी मोटर दोनों में टाइप सेम है, बस यहाँ पर हम सप्लाई वोल्टेज लगाते हैं। मोटर के अंदर क्या होता है, सप्लाई वोल्टेज दी जाती है, जबकि जनरेटर में इसकी सप्लाई वोल्टेज की जगह पर क्या हो जाएगा, लोड आ जाएगा यहाँ पर, यानी लोड यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा और जो करंट की डायरेक्शन है वो रिवर्स हो जाएगी। यानी यहाँ पर लोड करंट जो है वो इस तरफ आ रही है, उसमें क्या हो जाएगा, लोड करंट अपोजिट डायरेक्शन में आ जाएगा। जनरेटर में करंट की डायरेक्शन रिवर्स कर देंगे और जो वोल्टेज सप्लाई की यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं सोर्स की जगह पर हम लोड यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं, बाकी सारी चीज़ें सेम रहती हैं। टाइप्स ऑफ, ये जनरेटर नहीं है, सॉरी मोटर होगा, यहाँ यहाँ पर मोटर होना चाहिए, मोटर, ये भी मोटर होगा तो करेक्ट कर लेना मोटर। ठीक है, it is also motor.
ठीक है, यहाँ पर टाइप्स ऑफ डीसी मोटर, ये ठीक है। डीसी मोटर के टाइप्स हैं separately excited, self excited shunt motor, self excited series motor and self excited compound motor. Compound में दो हैं, शॉर्ट शंट और लॉन्ग शंट। इसके बाद आता है torque equation of DC motor. जिस तरह से हमने EMF equation of DC generator पढ़ी है, इसी तरह से torque equation of DC motor है। डेरिवेशन हम यहाँ भी नहीं करेंगे, डेरिवेशन अगर आपको चाहिए तो आप डिटेल वीडियो देख सकते हैं जिसमें डेरिवेशन कंप्लीट हुआ है। यहाँ पर हम जो पैरामीटर्स हैं उसको एक्सप्लेन करेंगे, जो टर्मिनोलॉजी है उसको यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे। देखिए जो टॉर्क डेवलप होता है किसी भी मोटर में वो किस चीज़, किन किन चीज़ों पर डिपेंड करेगा वो यहाँ पर हम देखते हैं। सबसे पहली चीज़ है यहाँ पर नंबर ऑफ पोल्स, यानी नंबर ऑफ पोल्स यहाँ पर कितने हैं। नंबर ऑफ पोल्स किसी मोटर में नंबर ऑफ पोल्स कितने हैं उस पर डिपेंड करता है। इसके बाद आ जाता है फ्लक्स पर पोल, यानी एक पोल कितना फ्लक्स क्रिएट कर रहा है। सेम थिंग है जैसे कि हमने मोटर में किया था वैसे ही यहाँ पर जनरेटर में किया था, ऐसे ही यहाँ पर मोटर में। ठीक है, यहाँ पर R is the average radius of the armature, इसकी ज़रूरत वैसे नहीं पड़ेगी एवरेज रेडियस की। ठीक है, ये टॉर्क का जब जो डेरिवेशन है वहाँ पर इसकी ज़रूरत पड़ती है, फॉर्मूले में इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Effective length of each conductor, इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेनली जो है total armature conductor Z, total armature current I A और नंबर ऑफ पैरेलल पाथ्स। तो देखो नंबर ऑफ पैरेलल पाथ्स फिर से वही सेम रखेंगे, यहाँ पर ए की वैल्यू पी के बराबर रखेंगे। अगर लैप वाइंडिंग है और अगर वाउंड वाइंड वेव वाइंडिंग है तो क्या होगा, ए की वैल्यू टू के बराबर रखेंगे। ये सेम है जैसे कि जनरेटर में है ऐसे ही मोटर में रहेगा। अब देखो टॉर्क जो प्रोड्यूस होगा किसी भी मोटर के अंदर वो कितना होगा, P Z phi I A upon two pi A. ये इसका टॉर्क की इक्वेशन है। ठीक है, जिस तरह से हमने ई एम एफ इक्वेशन लिखी थी उसी तरह से यहाँ पर टॉर्क की इक्वेशन है। पी यहाँ पर क्या है, नंबर ऑफ पोल्स है, जेड क्या है, नंबर ऑफ कंडक्टर्स है, phi is the flux per pole, I A is the armature current. यहाँ पर टू पाई आ जाता है नीचे और ए यहाँ पर रहेगा ऑलरेडी। तो इसको भी हम अगर हम लिखना चाहें तो इस तरह से लिख सकते हैं, जैसे कि हमने जनरेटर की इक्वेशन लिखी थी इसी तरह से इसकी इक्वेशन अगर हम लिखें, यानी ईएमएफ की इक्वेशन जैसे लिखी थी ऐसे ही अगर टॉर्क की इक्वेशन लिखें तो ये हो जाएगा P phi, P phi N था वहाँ पर, यहाँ पर पी फाई एन नहीं होगा, पी फाई आई ए होगा। डिवाइड बाई सिक्सटी की जगह क्या हो जाएगा, डिवाइड बाई टू पाई हो जाएगा। जो जनरेटर में ईएमएफ इक्वेशन थी वहाँ पर क्या था, पी फाई एन, तो यहाँ पी फाई एन की बजाय पी फाई आई ए हो जाएगा, आर्मेचर करंट आ जाएगा, और डिवाइड बाई टू पाई हो जाएगा डिवाइड बाई सिक्सटी की बजाय, यहाँ पर फिर मल्टीप्लाई में आ जाएगा जेड अपॉन।
तो इस इक्वेशन को आप ऐसे मॉडिफाई कर सकते हैं क्योंकि ईएमएफ इक्वेशन से आप इसको इजीली रिलेट कर सकते हैं, दोनों ही इक्वेशन इजीली याद हो जाएंगी। ईएमएफ की इक्वेशन अगर मैं लिखूं यहाँ पर तो ईएमएफ इक्वेशन क्या थी, P phi N divide by sixty into Z upon A. तो सेम यहाँ पर उसी फॉर्मेट में यहाँ पर लिखा है। तो चेंज देखो कहाँ पर आ रहा है, पी फाई यहाँ पर भी है, पी फाई इधर भी है, जेड अपॉन ए यहाँ पर भी है, जेड अपॉन ए यहाँ पर भी है। यहाँ पर I A divide by two pi है, आई ए को डिवाइड कर रहे हैं टू पाई से, यहाँ पर एन को डिवाइड कर रहे हैं सिक्सटी से। तो अगर इसको याद रखना है तो आप ये, ये डिफरेंस आप याद रख लेंगे तो दोनों इक्वेशन आपकी याद हो जाएगी। यानी जो ई एम एफ इक्वेशन है वो क्या हो जाएगी, P phi N divide by sixty into Z upon A, और जो टॉर्क की इक्वेशन है वो क्या हो जाएगी, P phi I A armature current divide by two pi, नीचे टू पाई आ जाएगा और जेड अपॉन ए मल्टीप्लाई में रहेगा। ठीक है, डेरिवेशन के लिए आप डिटेल वीडियो में जा सकते हैं, उसको देख सकते हैं, उसमें कराया हुआ है। अब देखो जो टॉर्क डेवलप होता है वो शाफ्ट टॉर्क होता है मोटर का। ठीक है, जो शाफ्ट टॉर्क होता है वो कितना होता है, यानी एक तो टॉर्क यहाँ पर प्रोड्यूस हो रहा है, ये तो टॉर्क हो गया जो प्रोड्यूस होगा, लेकिन जो शाफ्ट पर मिलेगा वो कितना टॉर्क होगा, क्योंकि जो टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा है वो शाफ्ट को भी रोटेट करा रहा है, तो कुछ ना कुछ पावर हमारी शाफ्ट को रोटेट कराने में भी तो मिल रही है, लेकिन जो हम शाफ्ट से जो आउटपुट पावर, जो आउटपुट टॉर्क मिलेगा वो कितना टॉर्क वहाँ पर होगा, उसको हम क्या कहते हैं, शाफ्ट टॉर्क कहते हैं। In DC motor, in DC motor whole of the electromagnetic torque, यानी इस जो सारा का सारा जो टॉर्क डेवलप हो रहा है वहाँ पर, developed in the armature, armature के अंदर जो टॉर्क डेवलप हो रहा है is not available at the shaft, यानी वो सारा का सारा जो टॉर्क है वो शाफ्ट पर अवेलेबल नहीं होता, क्योंकि वो शाफ्ट को भी रोटेट कराएगा। ठीक है, a part of it is lost to overcome the iron and mechanical losses, यानी फ्रिक्शन एंड विंडेज लॉसेस यहाँ पर यूज होंगे, कुछ मैकेनिकल लॉसेस वहाँ पर यूज होंगे, कुछ आयरन लॉसेस जो होंगे जिसमें ये कन्वर्ट हो जाएगा। देयरफॉर शाफ्ट टॉर्क, जो शाफ्ट पर जो टॉर्क मिलेगा वो किससे, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क है टी ई से कुछ कम रहेगा, what somewhat less than the torque develop in the armature, यानी जो टॉर्क डेवलप हो रहा है टी ई उससे कुछ वैल्यू इसकी कम रहेगी शाफ्ट टॉर्क की। ठीक है, इसी को हम शाफ्ट टॉर्क कहते हैं। Thus in case of DC motor the actual torque available at the shaft torque for doing useful mechanical work is known as the shaft torque. ये इसकी डेफिनेशन है, ठीक है, शाफ्ट टॉर्क के लिए। इसके बाद आता है brake horse power B H P.
देखिए एक होता है हॉर्स पावर और एक होता है ब्रेक हॉर्स पावर, ठीक है। तो brake horse power B H P यहाँ पर क्या है, in case of motor the mechanical power horse power available at the shaft is known as brake horse power. यानी जो मैकेनिकल पावर जो मोटर के अंदर जो मिलती है उसको हम ब्रेक हॉर्स पावर में मेजर करते हैं, बी एच पी में मेजर करते हैं। अब देखो इसको मेजर करने का जो मेथड है, if the T S H, यहाँ पर टॉर्क, यहाँ पर जो शाफ्ट टॉर्क है टी एस एच है, is the shaft torque in the newton metre and N is the speed in R P M. अगर स्पीड इसकी एन है तो आउटपुट जो पावर मिलेगी हमें omega into T S S से हम फाइंड कर सकते हैं। किसी भी मोटर की जो आउटपुट पावर है वो ओमेगा इंटू टी से निकालेंगे। ओमेगा क्या है, उसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी है या एंगुलर स्पीड है, और टी यहाँ पर क्या होगा, टॉर्क होगा। अब कौन सा टॉर्क लेंगे, यहाँ पर शाफ्ट टॉर्क यहाँ पर लेंगे जो शाफ्ट पर अवेलेबल है। तो ओमेगा इंटू टी शाफ्ट यहाँ पर लेंगे, तो ओमेगा को हम लिख सकते हैं टू पाई एन और T shaft divide by sixty. Divide by sixty क्यों किया, क्योंकि हमने जो एन ले रहे हैं वो आरपीएम ले रहे हैं, उसको आरपीएम को अगर हमें किस में कन्वर्ट करना है, रिवोल्यूशन पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड बाई सिक्सटी करेंगे। तो ओमेगा हो जाएगा two pi N by sixty into T S H, यानी आउटपुट जो पावर होगी that will be two pi N into T S H divide by sixty. अब ये, ये जो पावर होगी तो वॉट में आ रही है, इस वॉट से हमें बी एच पी में कन्वर्ट करना है। तो वॉट से अगर बी एच पी में कन्वर्ट करना है तो 735.5 से हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे। 735.5 से हम इसको डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये बी एच पी में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी हम कह सकते हैं one B H P, one B H P is equal to seven thirty five is equal to seven thirty five point five watt. एक बी एच पी कितना होता है, 735.5 वॉट के बराबर होता है। यानी अगर हमें वॉट से बी एच पी में कन्वर्ट करना है तो इस वैल्यू से डिवाइड करना होगा, और अगर बी एच पी से वॉट में कन्वर्ट करना है तो इस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है। It is the brake horse power B H P. यहाँ पर ये क्वेश्चन लिया गया है एक, देखिए मोटर पर बेस्ड क्वेश्चन है। ये 50 हॉर्स पावर, एक 50 हॉर्स पावर का मोटर है, यानी बी एच पी यहाँ पर कितना दिया हुआ है, 50 दिया हुआ है। 400 वोल्ट ऑपरेटिंग वोल्टेज कितना है यहाँ पर, वी की वैल्यू 400 वोल्ट है। 4 पोल, नंबर ऑफ पोल यहाँ पर कितने हैं, 4 है। 1000 आरपीएम, एन की वैल्यू यहाँ पर 1000 दे रखी है। DC motor has flux per pole equal to 0.027 weber. Phi की वैल्यू यहाँ पर 0.027 है। The armature conductor having 1600 armature, यानी आर्मेचर में कितने हैं, 1600 आर्मेचर है। जेड की वैल्यू दी हुई है। वेव कनेक्टेड यानी ए की वैल्यू पैरेलल पाथ कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। Calculate the gross torque when the motor takes 70 ampere. I A की वैल्यू कितनी है, 70 एम्पियर है। तो ग्रॉस टॉर्क हमें निकालना है, यानी जो टॉर्क जनरेट हो रहा है वो हमें निकालना है। तो देखिए यहाँ पर जो वैल्यूज़ हमें दी हुई है वो देख लीजिए। यहाँ पर एक 400 वोल्ट ऑपरेटिंग वोल्टेज यहाँ पर दिया हुआ है, 50 हॉर्स पावर का, यानी पावर इसकी 50 दे रखी है, उससे हमें मतलब नहीं है। वी कितना दिया हुआ है, 400 वोल्ट। वी कितना दिया हुआ है, 400 वोल्ट दिया हुआ है। नंबर ऑफ पोल्स यहाँ पर पी दे रखे हैं, 4 पोल्स दे रखे हैं। 1000 R P M, N is the speed that is equals to 1000 R P M. और यहाँ पर क्या दिया हुआ है, फ्लक्स पर पोल, फाइव की वैल्यू दी हुई है zero point zero two seven, zero point zero two seven weber. ये वेबर में दिया हुआ है, ये आरपीएम में दिया हुआ है, और ये नंबर ऑफ पोल्स है, और ये इट इज़ इन वोल्ट। ठीक है, इसके बाद आ जाता है द आर्मेचर कंडक्टर्स। जेड की वैल्यू कितनी है, आर्मेचर हैविंग द 1600 कंडक्टर्स। तो 1600 आर्मेचर कंडक्टर्स हैं जो कि वेव कनेक्टेड है। तो वेव कनेक्टेड का मतलब यहाँ पर ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2 हो जाएगी। वेव कनेक्टेड के लिए ए की वैल्यू यहाँ पर 2 लेंगे। Calculate the gross torque when the motor takes 70 ampere. I A की वैल्यू कितनी होगी, 70 ampere. I A is equal to 70 ampere. तो हमें टॉर्क निकालना है, तो टॉर्क की इक्वेशन हम अप्लाई करेंगे। टॉर्क की इक्वेशन क्या होती है, P phi I A divide by 60 into Z upon, ठीक है, P phi I A divide by sixty, sorry divide by two pi होगा यहाँ पर, P phi I A divide by two pi और इंटू क्या हो जाएगा, जेड अपॉन ए। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या निकालना है, टॉर्क फाइंड करना है। पी की वैल्यू हमें दे रखी है, फाई की वैल्यू भी दी हुई है, आई ए की वैल्यू भी दी हुई है, जेड की वैल्यू भी दी हुई है और ए की वैल्यू भी दी हुई है। ठीक है, तो सारी चीज़ें यहाँ पर हैं हमारे पास अवेलेबल, तो टॉर्क हम यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो इसको आप कर लेना एज ए होमवर्क। इसी तरह से आगे के क्वेश्चंस हैं वो भी इसी फॉर्मूले पर बेस्ड हैं, कुछ हॉर्स पावर से रिलेटेड है। ठीक है, इसके बाद आता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डीसी मोटर। जो मेनली कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, मेन कैरेक्टरिस्टिक्स वो कौन कौन सी है डीसी मोटर की, जिससे कि हम परफॉर्मेंस को एवोलेट करते हैं किसी भी डीसी मोटर की और चूज़ करते हैं कि कौन सा डीसी मोटर कहाँ पर हमें यूज़ करना है। ठीक है, तो मेनली जो कैरेक्टरिस्टिक है वो स्पीड एंड आर्मेचर करंट की कैरेक्टरिस्टिक होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, N I A characteristic. Speed और करंट की कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। दूसरी होती है टॉर्क आर्मेचर करंट की कैरेक्टरिस्टिक होती है, जिसको हम टी आई ए कैरेक्टरिस्टिक कहते हैं। और एक होता है स्पीड एंड टॉर्क कैरेक्टरिस्टिक, जिसको एन टी कैरेक्टरिस्टिक कहते हैं। स्पीड को एन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, टॉर्क को टी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और आर्मेचर करंट को आई ए से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, तो देखिए the performance of DC motor can be easily जज from its characteristic curve known as the motor characteristic. इसको मोटर कैरेक्टरिस्टिक कहते हैं। The characteristic of a motor are those curve which show relation between the two quantities. कोई भी दो क्वांटिटीज है उनमें रिलेशन शो करे तो उसको हम कैरेक्टरिस्टिक कहेंगे। अब वो दो क्वांटिटीज स्पीड और करंट हो सकती है, या फिर स्पीड और टॉर्क हो सकता है, या फिर करंट और टॉर्क हो सकता है। ठीक है, तो अगर वो दो क्वांटिटी स्पीड और करंट है यानी स्पीड और आर्मेचर करंट है तो उस क्वांटिटी को हम क्या कहते हैं, it is the curve drawn between the speed and armature current. तो इसको हम क्या कहेंगे, स्पीड करेक्टरिस्टिक भी कहेंगे। इसको हम क्या कहते हैं, स्पीड करेक्टरिस्टिक्स। इसी तरह से टॉर्क और आर्मेचर करंट की अगर करेक्टरिस्टिक है तो उस कर्व को हम क्या कहेंगे, torque develop in the armature T and the armature current. तो इसको हम कहेंगे electrical characteristics, it is called the electrical characteristics. इसी तरह से स्पीड टॉर्क करेक्टरिस्टिक जो है, यानी स्पीड और टॉर्क के बीच में जो करेक्टरिस्टिक, जो कर्व ड्रॉ करेंगे, the curve drawn between the N and the T is called the speed torque characteristic. इसको हम कहते हैं मैकेनिकल करेक्टरिस्टिक्स। यानी एक मैकेनिकल करेक्टरिस्टिक, एक इलेक्ट्रिकल करेक्टरिस्टिक और एक स्पीड करेक्टरिस्टिक्स। ठीक है, speed characteristics, electrical characteristics and mechanical characteristics. देखिए यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक ऑफ शंट मोटर यहाँ पर दिया हुआ है। शंट मोटर की N I A characteristic of shunt motor, ये कौन सी कैरेक्टरिस्टिक है, स्पीड और करंट की कैरेक्टरिस्टिक्स है, यानी स्पीड कैरेक्टरिस्टिक्स है। ठीक है, जो स्पीड और करंट के कैरेक्टरिस्टिक है उसको हम क्या कहेंगे, स्पीड कैरेक्टरिस्टिक्स से जानेंगे। जो टॉर्क और करंट के कैरेक्टरिस्टिक है उसको हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक्स। टॉर्क अगर करंट, टॉर्क और करंट आ रहा है तो इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक, स्पीड और करंट आ रहा है तो वो स्पीड कैरेक्टरिस्टिक्स, और अगर स्पीड और टॉर्क आ रहा है तो वो मैकेनिकल कैरेक्टर। इसमें करंट कहीं पर भी नहीं आएगा, यानी स्पीड है और क्या है, टॉर्क है, तो ये प्योरली मैकेनिकल है। टॉर्क और आर्मेचर करंट है तो ये इलेक्ट्रिकल है, स्पीड और आर्मेचर है तो ये स्पीड कैरेक्टरिस्टिक्स हो जाएगी। तो यहाँ पर ये स्पीड कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई है इसकी शंट मोटर की, ये टॉर्क करंट कैरेक्टरिस्टिक या इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, और ये क्या है, मैकेनिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो ये कर्व्स हैं बेसिकली। कर्व शो क्या कर रहे हैं, देखिए रिलेशन शो करते हैं कर्व, जो करंट, जो कोई भी दो क्वांटिटीज़ हैं उनके बीच में रिलेशन शो करता है। देखो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो कर्व है इसका, ये वाला कर्व ए टू सी, ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक को शो कर रहा है। ए टू सी जो कर्व है ये कैरेक्टरिस्टिक को शो कर रहा है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जैसे जैसे करंट को इंक्रीज कर रहे हैं, आर्मेचर करंट को शंट मोटर में अगर वो है, आर्मेचर करंट को इंक्रीज करेंगे तो उसकी स्पीड क्या होगी, स्लाइटली क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है। स्लाइटली डिक्रीज होती है, इतना ज़्यादा डिक्रीज नहीं होगी लेकिन स्लाइटली डिक्रीज होगी, क्योंकि जैसे जैसे करंट इंक्रीज होगा जो शंट मोटर, जो शंट वाइंडिंग है वहाँ पर क्या होगा, I A R A drop armature के अंदर इंक्रीज होता जाएगा। तो वहाँ पर क्या होगा, I A R A drop increase करेगा तो इसके अंदर जो स्पीड होगी वो डिक्रीज हो जाएगी, यानी स्पीड की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पर ए पर मैक्सिमम है, जैसे जैसे करंट इंक्रीज करेंगे वैसे वैसे क्या होगा, इंक्रीज करता है। यानी अब करंट इंक्रीज कब होता है, जब लोड बढ़ाएंगे तो करंट इंक्रीज होगा, तो लोड बढ़ाएंगे करंट इंक्रीज होगा तो वहाँ पर क्या होगा, इसकी वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है, डिक्रीज हो जाएगी स्पीड।
Torque I A characteristics, torque और करंट की जो कैरेक्टरिस्टिक है जिसको हम इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक कहेंगे, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। टॉर्क करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसमें, शंट मोटर। इसकी बात चल रही है, शंट मोटर की बात चल रही है, यानी शंट मोटर में जो टॉर्क होगा और जो करंट होगा दोनों ही डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर करंट बढ़ाएंगे तो टॉर्क इंक्रीज करेगा और अगर करंट घटाएंगे तो टॉर्क क्या होगा, डिक्रीज करता जाएगा। ठीक है, इसको हम टी आई ए कैरेक्टरिस्टिक से कहेंगे। ये आप स्ट्रेट लाइन यहाँ पर देख सकते हैं। इन एन टी कैरेक्टरिस्टिक जिसको हम मैकेनिकल कैरेक्टरिस्टिक कहेंगे, यानी स्पीड और टॉर्क में रिलेशन। तो स्पीड और टॉर्क में ज़्यादा इस यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर इनिशियली तो स्पीड जो है वो सेम रहेगी टॉर्क बढ़ने पर, लेकिन फिर जैसे जैसे लोड बढ़ता जाएगा, यानी टॉर्क बढ़ेगा तो वहाँ पर क्या होगा, स्पीड इसकी डिक्रीज़ हो जाएगी। तो जैसे जैसे लोड बढ़ता है तो स्पीड डिक्रीज़ हो रही है। यहाँ पर भी करंट इंक्रीज़ हो रहा है, लोड बढ़ रहा है तो ऑब्वियस है करंट इंक्रीज़ हो रहा है, यहाँ पर भी स्पीड डिक्रीज़ हो रही है। ठीक है, नेक्स्ट आता है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सीरीज मोटर। अब अगर हम सीरीज वाउंड मोटर की बात करें, एक शंट वाउंड था, ये क्या है series wound. Series wound motor की बात करें तो इसकी जो टॉर्क और करंट कैरेक्टरिस्टिक है वो यहाँ पर चेंज हो जाती है। It is the electrical characteristic. यहाँ पर देख सकते हैं जैसे जैसे करंट इंक्रीज होता है तो टॉर्क इनिशियली बहुत कम होता है और धीरे धीरे क्या होता है, इंक्रीज होता जाता है। ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यहाँ पर भी टॉर्क और करंट दोनों ही क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बट इनिशियली क्या होता है यहाँ पर बहुत स्लोली यहाँ पर ये जीरो होता है। बिफोर सैचुरेशन, सैचुरेशन से पहले की जो कंडीशन है वहाँ पर क्या होगा, टॉर्क बहुत लो रहेगा, उसके बाद में क्या होगा, लीनियरली इंक्रीज करेगा, यानी जैसे जैसे करंट की वैल्यू इंक्रीज करेगी आर्मेचर करंट की, वैसे वैसे टॉर्क क्या होगा, इंक्रीज करता है। इलेक्ट्रिकल कैरेक्टरिस्टिक, अगर हम इसकी स्पीड कैरेक्टरिस्टिक को देखें तो स्पीड की वैल्यू क्या होगी, करंट के साथ तेज़ी से डिक्रीज करती है। जैसे जैसे करंट बढ़ाएंगे तो करंट इस बढ़ाने से स्पीड की वैल्यू तेज़ी से कम होगी। उसका रीज़न क्या है कि जो आई ए ड्रॉप है, आर ए ड्रॉप है, सीरीज और पैरेलल दोनों का सम करके जो ड्रॉप है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। ठीक है, तो वहाँ पर स्पीड बहुत तेज़ी से डिक्रीज करती है। For the series motor, series motor की बात हो रही है, जो मैकेनिकल कैरेक्टरिस्टिक है उसको भी आप देख सकते हैं, स्पीड यहाँ पर टॉर्क अगर डेवलप हो रहा है, टॉर्क ज़्यादा हो रहा है, नहीं लोड बढ़ रहा है, तो स्पीड यहाँ पर डिक्रीज होगी। एक्सपोनेंशियली यहाँ पर डिक्रीज हो रही है, यहाँ पर भी सेम एक्सपोनेंशियल डिक्रीज हो रही है, यहाँ पर भी एक्सपोनेंशियल, यानी लोड बढ़ाने से क्या होता है, स्पीड डिक्रीज होती है। ठीक है, आप देख सकते हैं लोड बढ़ाने से सीरीज में तो क्या हो रहा है, स्पीड बहुत तेज़ी से डिक्रीज हो रही है सीरीज मोटर में, जबकि शंट मोटर में ये इतना कम, इतना ज़्यादा तेज़ी से नहीं डिक्रीज हो रही है। यानी हम कह सकते हैं कि लोड बढ़ाने से जो शंट मोटर है उसमें स्पीड पर ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन सीरीज मोटर में स्पीड जो है वो तेज़ी से घटती है। इसलिए जहाँ पर ऐसा कहीं एप्लीकेशन होता है कि लोड वेरी कर रहा है और स्पीड को हम कांस्टेंट रखना चाहते हैं तो हम शंट मोटर का यूज़ करेंगे, शंट मोटर को प्रेफरेंस देंगे सीरीज मोटर की बजाय। ठीक है।
इसके बाद ये कंपाउंड वाउंड की करेक्टरिस्टिक है, यानी कंपाउंड में सीरीज और शंट दोनों ही मोटर यहाँ पर कंपाउंड हो जाएंगे। तो ये इसकी मैकेनिकल करेक्टरिस्टिक, इलेक्ट्रिकल सॉरी ये इलेक्ट्रिकल करेक्टरिस्टिक्स है, ये स्पीड करेक्टरिस्टिक है और ये क्या है इसकी मैकेनिकल करेक्टरिस्टिक। तो ये आप देख सकते हैं इसका जो कर्व है ये शंट का आ रहा था, ये सीरीज का आ रहा था, दो, दोनों का यहाँ पर, दोनों के बीच में यहाँ पर इसका जो कर्व आएगा। दोनों की जो कैरेक्टरिस्टिक है वो कंबाइन करके उसके इन बिटवीन यहाँ पर आपको कर्व देखने को मिलेगा। दोनों की जो कैरेक्टरिस्टिक है शंट और सीरीज के दोनों का जो कंपाउंड होगा उनके बिटवीन में आपको कर्व इसको देखने को मिलेगा। इसके बाद आता है एप्लीकेशन ऑफ डीसी मोटर। अब देखो एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पर डीसी मोटर का यूज़ करते हैं और कौन कौन से मोटर को कहाँ कहाँ पर यूज़ किया जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने इसको क्लासीफाई कर रखा है। एक तो सेपरेटली एक्साइटेड मोटर है, उसको एक शंट मोटर है उसको कहाँ पर यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद में सीरीज मोटर को कहाँ यूज़ किया जाता है, कंपाउंड मोटर को कहाँ यूज़ किया जाता है। तो ये सभी इसके जो एप्लीकेशंस हैं वो इसके टाइप्स ऑफ मोटर पर डिपेंड करता है कि कौन से टाइप का मोटर है और कहाँ पर हम उसको अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो देख लीजिए इसको, सेपरेटली एक्साइटेड जो मोटर है it is very accurate speed. जिसमें सेपरेटली एक्साइटेड होता है तो वो एक्यूरेट स्पीड का होता है, यानी स्पीड इसकी बहुत एक्यूरेट होती है, चेंज नहीं होगी। Obtain by these motor. Moreover these motor are best suited where speed variation is required from very low to very high value. यानी अगर हमें कोई एक ऐसा एप्लीकेशन चाहिए जहाँ पर हम कम स्पीड पे भी चला सकते हैं और ज़्यादा पर भी चला सकते हैं, तो वो वेरिएशन भी वहाँ एडेप्टेबल होगा और स्पीड जो होगी वो बहुत एक्यूरेट रहती है, यानी चेंज नहीं होती रहती इतनी ज़्यादा, फ्रीक्वेंटली चेंज नहीं होगी, ठीक है। स्टील रोलिंग में मिल्स में यहाँ पर यूज़ होगा, स्टील रोलिंग मिल्स में इसका यूज़ होता है, पेपर मिल्स में होता है और डीजल इलेक्ट्रिक प्रोपल्सन में इसका यूज़ होता है, ठीक है। दूसरा है शंट मोटर। ये तो सेपरेटली एक्साइटेड था, अब सेल्फ एक्साइटेड में आते हैं। तो सेल्फ एक्साइटेड में जो शंट मोटर है उसकी बात हो रही है। It is almost constant speed motor. ये कांस्टेंट स्पीड बहुत, जब लोड ज़्यादा बढ़ जाता है तब थोड़ी सी डिक्रीज होती है स्पीड, वैसे क्या होती है कांस्टेंट रहती है। तो therefore it is used where the speed between no load to full load has to be maintained almost constant. यानी जब कोई लोड नहीं है तब भी स्पीड सेम रहेगी और जब फुल लोड कर देंगे, पूरा लोड उस पर डाल देंगे मोटर पर, तब भी स्पीड पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ऐसी जगह पर हम इसका यूज़ करते हैं। Where it is required to derive the load at various speed, यानी लोड को अलग अलग स्पीड पर ड्राइव करने की ज़रूरत पड़े तो भी हम इसका यूज़ करते हैं। As such the shunt motor are most suitable for industrial drive, यानी जो इंडस्ट्रीज़ हैं वहाँ पर इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। लेथिस जो लेथ्स मशीन है, drills, grinders, shapers, spinning and weaving machine, line shaft in the group drives, है ना। तो इन सभी में इसका शंट मोटर का यूज़ होता है।
अब देखिए सीरीज मोटर कहाँ पर यूज होगी। The characteristic of series motor reveal that it is variable speed motor, यानी इसकी जो स्पीड है वो वेरी करेगी। वेरिएबल स्पीड मोटर है, जैसे जैसे करंट इंक्रीज करेंगे क्या होगा, लोड इंक्रीज करेंगे वैसे वैसे इंक्रीज करती जाएगी। The speed is low at higher torque, ज़्यादा टॉर्क पर क्या होगा, स्पीड इसकी कम रहेगी एंड वाइस वर्सा, यानी अगर हम टॉर्क बढ़ा देंगे तो स्पीड कम हो जाएगी, यानी लोड बढ़ा दिया तो स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और अगर लोड घटा दिया तो स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। Moreover at light load और no load the motor attains dangerously high speed, यानी जब नो लोड होता है तो मोटर की स्पीड बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है, dangerously high speed. It is therefore employed where high torque is required, जहाँ हाई टॉर्क की ज़रूरत होती है वहाँ पर इसका यूज़ होता है। At the time of starting, यानी स्टार्टिंग टाइम में जब हाई टॉर्क की रिक्वायरमेंट होती है वहाँ पर इसका यूज़ होता है। To accelerate heavy load quickly, heavy load को क्विकली एक्सेलरेट करने के लिए। Where the load is subjected to heavy fluctuations, यानी लोड बहुत ज़्यादा वेरी होता है, फ्लक्चुएशंस उसमें ज़्यादा होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर स्पीड इस, वहाँ पर इस मोटर का यूज़ होता है। And to be adjusted automatically, यानी स्पीड जो है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाती है, ठीक है। अब इसका यूज़ देखो कहाँ पर है। Series motor are most suitable for the electric traction, जो इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन होता है यानी जो ट्रेन्स में जो यूज़ होती है वहाँ पर सीरीज मोटर का ही यूज़ किया जाता है, क्योंकि स्टार्टिंग टॉर्क बहुत ज़्यादा चाहिए। भाई ट्रेन खड़ी हुई है उसको चलाने के लिए जो स्टार्टिंग में जो टॉर्क चाहिए वो बहुत ज़्यादा चाहिए, उसके बाद एक बार स्पीड पकड़ ले ट्रेन तो फिर उतने टॉर्क की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो जहाँ कहीं भी हाई स्टार्टिंग टॉर्क चाहिए होता है at the time of starting, high starting torque के लिए हम सीरीज मोटर का यूज़ करते हैं, जो series self excited series motor होती है, ठीक है। तो ये इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है in the electric traction. Cranes, cranes में वहाँ पर यूज़ होता है, एलिवेटर्स में यूज़ होता है, सेम एप्लीकेशन है, एलिवेटर्स में भी स्टार्टिंग टॉर्क हाई चाहिए होता है। Vacuum cleaners, hair dryers, sewing machine, fans, air compressor, ये सभी इसके एप्लीकेशन, ठीक है। Compound wound motors, the important characteristic of this motor is that the speed falls appreciably on heavy load as a series motor. जैसे सीरीज मोटर होता है उसमें हैवी लोड पर स्पीड डिक्रीज हो जाती है, ऐसा यहाँ पर भी होता है, but at light load the maximum speed is limited, यानी लाइट लोड पर मैक्सिमम स्पीड इसकी लिमिटेड होती है। जैसे कि सीरीज मोटर क्या होता है, अगर हम स्पीड इसका लोड कम कर दें, नो लोड पर क्या होगा, the motor attains dangerously high speed. Series motor no load पर बहुत हाई स्पीड से, डेंजरसली हाई स्पीड से मूव करते हैं, रोटेट करते हैं।
वो कैरेक्टरिस्टिक जो है इसका ड्रॉबैक है, यानी ये इसका ड्रॉबैक है एक तरह से, इसको हम कह सकते हैं ये इस मोटर का ड्रॉबैक है कि नो लोड पर मोटर बहुत तेज़ी से घूमता है, यानी वो कहीं पर उसको चोट पहुंचा सकता है, कहीं पर कोई ना कोई मिस हैपनिंग हो सकती है। इस चीज़ को रिमूव करने के लिए यहाँ पर इसका यूज़ किया गया है, यानी नो स्पीड पर क्या होगा, इसकी जो मैक्सिमम स्पीड है that is limited to the safe value, यानी मैक्सिमम स्पीड नो लोड है तब भी जो मैक्सिमम स्पीड है कंपाउंड मोटर में वो लिमिटेड रहती है टू द सेफ वैल्यू, यानी एक इतनी स्पीड से घूमेगा मोटर जो कि सेफ रहेगी, उससे ज़्यादा डेंजरसली हाई स्पीड नहीं होगी, ठीक है। It is therefore used where high torque is required at the time of starting. Same starting में हाई टॉर्क यहाँ भी यूज़ होता है, यहाँ पर भी स्टार्टिंग में हाई टॉर्क यूज़ होता है, लेकिन यहाँ नो लोड पर स्पीड जीरो, स्पीड बहुत हाई हो जाती है, इसमें नो लोड पर स्पीड बहुत ज़्यादा हाई नहीं होती। Where the load may be thrown off suddenly, यानी जहाँ पर लोड एकदम से जीरो हो जाए वहाँ पर भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, जबकि सीरीज मोटर का हम वहाँ यूज़ नहीं कर सकते हैं जहाँ पर लोड एकदम से हटा दिया जाए, ठीक है। Where the load is subjected to the heavy fluctuations, यानी जहाँ पर लोड बहुत ज़्यादा वेरी करता है वहाँ पर हम इसका यूज़ करेंगे। As such compound motor are best suited for the punching and shearing machine. Punching machine में क्या होता है, जो जैसे कि जो पंचिंग मशीन है या शेयरिंग मशीन है वहाँ पर लोड रहता है, स्टार्टिंग में हैवी रहता है, लेकिन जैसे ही वो क्या होता है पंच हो जाता है तो वो एकदम से लोड क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। Thrown off, rolling mills, lift mills and hoist, ठीक है। तो ये इसके कुछ एप्लीकेशंस हैं डीसी मोटर्स के। Introduction of three phase induction motor. चलिए अब आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, that is the three phase induction motor. जो हमारे दो टॉपिक्स हैं डीसी जनरेटर और डीसी मोटर, वो कंप्लीट हो चुके हैं। इसके बाद आता है थ्री फेज इंडक्शन मोटर। देखिए सबसे पहले इंडक्शन क्या होता है। इंडक्शन आपने पढ़ा होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, है ना, प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। और प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन क्या कहता है कि अगर कहीं पर भी मैग्नेटिक फील्ड वेरी कर रही है किसी लूप के थ्रू, अगर जो मैग्नेटिक फ्लक्स है और वो वेरी कर रहा है तो वहाँ ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, या कोई कंडक्टर है वो किसी फील्ड में मूव कर रहा है वहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है। तो ये क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहलाता है। यानी magnetic field, changing magnetic field जो है ईएमएफ इंड्यूस कर रही है, उसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, फिनोमिना ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं। अब देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन या induction machine are also called asynchronous machine, तो हम क्या कहते हैं, एसिंक्रोनस मशीन भी कहते हैं। The machine which never run at the synchronous speed, ऐसी मशीन जो सिंक्रोनस स्पीड पर कभी रन नहीं करती उसको हम क्या कहते हैं, इंडक्शन मशीन्स या एसिंक्रोनस मशीन कहते हैं। Whenever we say induction machine we mean to say induction motor.
इंडक्शन मशीन या इंडक्शन मोटर एक ही बात है, ठीक है। तो इंडक्शन मोटर क्या होता है, ये सिंगल फेज भी हो सकता है, थ्री फेज भी हो सकता है। The single phase induction motor are usually built in small size. जो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर होता है वो अप टू थ्री हॉर्स पावर का हो सकता है, यानी स्मॉल साइज में बिल्ट होता है। जबकि जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर है वो लार्ज साइज के होते हैं। Three phase induction motors are most commonly use AC motors in the industry because they have simple and rugged construction. Simple construction है और रजेड कंस्ट्रक्शन होता है। लो कॉस्ट के होते हैं, हाई एफिशिएंसी होती है, reasonably good power factor, power factor इसका अच्छा होता है, यानी आउटपुट पावर जो होती है वो अच्छी मिलती है। Self starting and low maintenance. यहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ है सेल्फ स्टार्टिंग। देखो जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर होता है वो सेल्फ स्टार्टिंग होता है, जबकि single phase induction motor self starting नहीं होते। वहाँ पे स्टार्ट करने के लिए एक अलग सर्किट लगाया जाता है जिसको स्टार्टिंग सर्किट हम अलग से यूज़ करते हैं, starting of the single phase induction, ठीक है। तो three phase induction motor self starting होते हैं, यानी जैसे ही हम सप्लाई देंगे वो घूमना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में क्या होता है, सप्लाई देने से वो घूमना स्टार्ट नहीं करेंगे, उसको घुमाने के लिए एक अलग से सर्किट लगाया जाता है जिसको हम स्टार्टिंग सर्किट उसको कहते हैं, ठीक है। Almost more than 90% of the mechanical power used in industry is provided by the three phase induction motor. देखो इंडस्ट्री में जो सप्लाई होती है जनरली जो पावर सप्लाई रहती है वो इलेक्ट्रिक सप्लाई की होती है, क्योंकि अल्टरनेटिंग होती है, और थ्री फेज सप्लाई होती है। तो थ्री फेज इंडक्शन मोटर सबसे ज़्यादा यूज़ होता है इंडस्ट्री में। 90% या उससे भी ज़्यादा जो यूज़ होता है इंडस्ट्री में वो किसका होता है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर का होता है, ठीक है। अब देखो होता क्या है, कंस्ट्रक्शन इसका देख लेते हैं किस तरह का होता है। Construction of three phase induction motor. A three phase induction motor consist of two main part, namely stator and rotor. दो मेन पार्ट होते हैं, एक स्टेटर होता है और एक क्या होता है, रोटर होता है। जो स्टेटर है उसके भी देखिए यहाँ पर तीन पार्ट हैं, outer frame, stator core and stator winding. एक आउटर फ्रेम होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो पार्ट है इसका आउटर फ्रेम, यानी स्टेटर फ्रेम इसको कहा गया है, it is the outer frame, ठीक है। यहीं पर टर्मिनल बॉक्स है जहाँ से हम इनपुट सप्लाई देते हैं, टर्मिनल बॉक्स यानी यहाँ पर जो कनेक्टर होंगे उसको हम सप्लाई दे सकते हैं, ठीक है। ये इसका आउटर फ्रेम है, इज़ द आउटर फ्रेम. उसके बाद आता है स्टेटर कोर। तो स्टेटर कोर आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो स्टेटर कोर है ये इस फॉर्म में रहेगी। ये स्टेटर, ये तो इसका आउटर फ्रेम है और इसके अंदर यहाँ पर जो कोर लगी है जिसके अंदर मैग्नेटिक फ्लक्स फ्लो करता है, मूव करता है, ये स्टेटर कोर है। यहाँ पर वाइंडिंग रहती है, स्टेटर वाइंडिंग आप देख सकते हैं, ये जो है स्टेटर वाइंडिंग है, ये वाइंडिंग यहाँ पर है, it is the stator winding, ठीक है। तो इस स्टेटर कोर के अंदर क्या होती है, वायर्स जो होते हैं कॉइल की फॉर्म में लिपटे होते हैं, जिसको हम स्टेटर वाइंडिंग कहते हैं, ठीक है। It is the third part of this stator, ठीक है। तो स्टेटर के तीन पार्ट हैं, एक तो आउटर फ्रेम।
जो इसको क्या करता है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराता है। स्टेटर कोर जहाँ पर फ्लक्स फ्लो करता है, और स्टेटर वाइंडिंग जिसके कोर के ऊपर जो वायर जो वाउंड किए जाते हैं कॉइल की फॉर्म में, उसको हम स्टेटर वाइंडिंग कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेटर स्टैंपिंग यहाँ पर की गई है, टूथ है और ये स्लॉट है। इसका आउटर फ्रेम देखते हैं तो आउटर फ्रेम में क्या होता है, <clears throat> ये इसका डिटेल यहाँ पर दिया गया है, जो मैंने अभी बताया तीन पार्ट, एक आउटर फ्रेम, स्टेटर कोर और स्टेटर वाइंडिंग, इन तीनों का ही आगे डिटेल एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया गया है। तो आउटर फ्रेम क्या है, it is the outer body of the motor, its function to support the stator core and protect the inner part of the machine. यानी ये इनर पार्ट को प्रोटेक्ट करता है, उसको मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। For small machine the frame is casted but large machine it is fabricated. ठीक है, स्मॉल मशीन के लिए तो कास्ट कर लेते हैं, लेकिन लार्ज मशीन के लिए उसको फैब्रिकेट किया जाता है। To place the motor on the foundation feet are provided in the outer frame. यानी ये आपको फीट यहाँ पर देख सकते हैं, इसको ये इसको फीट कहेंगे हम, it is the feet. Motor को प्लेस करने के लिए कहीं पर फाउंडेशन, उसके लिए फाउंडेशन के लिए, तो इसको फीट यहाँ पर हम प्रोवाइड करते हैं। इसके बाद stator core, when AC supply is given to the induction motor and alternating flux is set up in the stator core. जब सप्लाई देते हैं और वो सप्लाई अल्टरनेटिंग होती है तो वो फ्लक्स वहाँ पर सेट हो जाता है, कॉइल की हेल्प से जो फ्लक्स जनरेट होता है वो फ्लक्स वहाँ सेट हो जाता है और स्टेटर कोर के अंदर क्या होता है वो फ्लो करता है। ठीक है, this alternating field produce hysteresis and eddy current losses. To minimize these losses the core is made of high grade silicon steel stamping. यानी जो लॉसेस होंगे जिसको हम आयरन लॉस या कोर लॉस कहेंगे, ठीक है, जो लॉसेस होते हैं उन लॉसेस को मिनिमाइज, हिस्टेरेसिस और एडी करंट लॉसेस, हिस्टेरेसिस और एडी करंट लॉसेस, इन हिस्टेरेसिस और एडी करंट लॉसेस को मिनिमाइज करने के लिए हम कौन सी कोर का यूज़ करते हैं, high grade silicon steel core का यूज़ करते हैं, स्टील स्टैंपिंग का यूज़ करते हैं। The stamping are assembled under hydraulic pressure and are key to the frame. Each stamping is insulated from the outer within the thin varnish layer. एक थिन वार्निश लेयर से हर एक स्टैंपिंग जो होती है वो क्या होती है, इंसुलेटेड होती है। The thickness to the stamping usually varies from point three to point five M M. यानी ये बहुत छोटी छोटी जो स्ट्रिप है उसको जोड़ करके एक स्टेटर कोर बनाया जाता है। आप देख सकते हैं, यानी ये जो आप स्टेटर देख रहे हैं ये पूरा पार्ट स्टेटर का, लेकिन इसको आप ऐसे क्रॉस सेक्शन में अगर कट कर दें बारीक बारीक क्रॉस सेक्शन में, तो वो क्या होगी, इस एक स्टेटर स्टैंपिंग कहलाएगी। यानी इसकी जो थिकनेस है, ये ऐसा पूरा स्टेटर दिख रहा है आपको।
ऐसे भी ये पूरा वाइंडिंग दिख रही है, लेकिन ये पूरी एक ही पार्ट नहीं है, सिंगल पार्ट नहीं होगा। इसकी जो अगर आप देखें तो थिकनेस जो होगी वो पॉइंट थ्री से पॉइंट फाइव एम एम की होती है। जो इसकी थिकनेस होती है वो कितनी होती है, पॉइंट थ्री से पॉइंट फाइव एम एम, यानी वन एम एम से भी कम होती है। पॉइंट थ्री से पॉइंट फाइव एम एम की थिकनेस की एक स्टैंपिंग होती है, जिसको हम जोड़ करके एक पूरा स्टेटर कोर बनाते हैं, ठीक है। इसके बाद stator winding, the stator core carries three phase winding which is usually supplied from the three phase supply system. यानी एक थ्री फेज वाइंडिंग होती है जो थ्री फेज सप्लाई सिस्टम से इसको दी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है रोटर। तो देखो मेनली दो तरह के रोटर यूज होते हैं जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर में यूज होते हैं, एक स्क्वायरल केज और एक फेज वाउंड। स्क्वायरल केज क्या होता है, इस तरह से मेटेलिक स्ट्रिप्स एल्यूमिनियम की या किसी और मेटेलिक कंडक्टर की स्ट्रिप्स इस तरह से लगी होती हैं, जो थोड़ी सी क्या होती है, टिल्टेड होती है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पैरेलल लगी होंगी, सीधी लगी होंगी, वो क्या होती है, थोड़ी सी टिल्ट होती है, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, स्क्वायरल केज रोटर कहते हैं। दूसरा होता है फेज वाउंड रोटर। तो फेज वाउंड रोटर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये पूरी क्या होती है, एक कंप्लीट। यहाँ पर तो क्या होगा, कंडक्टर्स होते हैं, मेटेलिक कंडक्टर्स होते हैं, एल्यूमिनियम के या कॉपर के किसी के भी कंडक्टर्स हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, एक पूरा जो एक कंप्लीट स्लॉट होता है, जिसको हम कहते हैं स्कीव्ड रोटर। ये रोटर होता है स्कीव्ड फॉर्म में होता है, ठीक है। वाइंडिंग, इसके अंदर वाइंडिंग्स होती हैं, थ्रो होल्स, वेंटिलेशन, वेंटिलेशंस होते हैं, स्लॉट्स रहते हैं यहाँ पर, फेज वाउंड रोटर, ठीक है। यहाँ पर स्लिप रिंग्स, स्लिप रिंग रहेंगे और शाफ्ट रहेगी इसकी। तो ये दोनों का कंस्ट्रक्शन है, एक स्क्वायरल केज रोटर का और ये क्या है इसका फेज वाउंड रोटर। इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया गया है। जो स्क्वायरल केज रोटर है, the motor in which these rotor are employed are called squirrel cage induction motor. यानी जहाँ पर ऐसे रोटर यूज होते हैं स्क्वायरल केज, उसको हम स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर कहते हैं, और जहाँ फेज वाउंड रोटर यूज होंगे तो उसको फेज वाउंड इंडक्शन मोटर कहेंगे, ठीक है। A squirrel cage rotor consist a laminated cylindrical core. Laminated cylindrical core होती है, उसके अंदर सेमी क्लोज सर्कुलर स्लॉट्स होते हैं, आउटर पेरिफेरी। ये पूरा इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन है, ठीक है, इसको आप स्टडी कर लीजिए। इसमें देखिए मेन चीज़ बता देता हूँ, जो कॉपर और एल्यूमिनियम बार कंडक्टर्स हैं वो इसमें स्लॉट्स के अंदर प्लेस रहते हैं, सर्किटेड होते हैं, जो कि short circuited at each end by copper and और एल्यूमिनियम रिंग्स। कॉपर और एल्यूमिनियम रिंग की हेल्प से इसको क्या कर देते हैं, शॉर्ट सर्किट कर देते हैं। जो कंडक्टर्स होते हैं, जो बार्स होते हैं, वो कॉपर या एल्यूमिनियम के होते हैं और उसी को हम कॉपर या एल्यूमिनियम के रिंग से क्या कर देते हैं, शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं। Thus in these rotor the rotor winding is permanently short circuited. Rotor winding क्या हो जाती है, परमानेंटली शॉर्ट सर्किटेड हो जाती है। Resistance can be added in the rotor circuit. The slots are not parallel to the shaft but skewed. जो स्लॉट्स होते हैं वो पैरेलल नहीं होते शाफ्ट के, वो क्या होते हैं, स्क्यूड होते हैं, थोड़े से इंक्लाइंड होते हैं, ठीक है। The skew.
The scheme provide the following advantages. अब देखो ये क्वेश्चन यहाँ बन सकता है कि स्कीम के कौन-कौन से एडवांटेजेस हैं। तो ये चार एडवांटेजेस यहाँ पर स्कीम के दिए हुए हैं। यानी ये जो कंडक्टर्स हैं इसमें, ये जो कंडक्टर्स हैं वो पैरेलल क्यों नहीं रखे गए, थोड़ा सा टिल्ट कर दिया है, जिसको हम स्कीम कह रहे हैं, स्कीम कंडक्टर। तो इसका रीज़न है, चार एडवांटेज यहाँ पर दिए गए हैं। एक तो है हमिंग इज रिड्यूस, जो हमिंग साउंड होती है किसी मोटर में वो क्या हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है। एंश्योर द क्वाइट रनिंग, यानी बहुत ही शांत, यानी वहाँ पर क्वाइट रनिंग यानी साउंड जो होगी वो नॉइज ज़्यादा नहीं होगी। At different position of the rotor smooth and sufficient torque is obtained, smooth और सफिशिएंट टॉर्क मिलता है। It reduce the magnetic locking, magnetic locking को रिड्यूस कर देता है। It increase the rotor resistance, rotor resistance को इंक्रीज कर देता है due to increase the length of the rotor conductor. अब देखो रोटर रेजिस्टेंस को इंक्रीज कर रहा है तो उससे क्या फ़ायदा हो रहा है, उसको हम आगे देखेंगे कि रोटर रेजिस्टेंस का उसमें क्या बेनिफिट है, ठीक है, by increasing the length of the rotor bar conductor. इसी तरह से फेज वाउंड रोटर है। फेज वाउंड रोटर में क्या होता है, इसको हम स्लिप रिंग रोटर या मोटर भी कहते हैं, slip ring rotor and phase wound motor या स्लिप रिंग मोटर कहते हैं। In which these rotor are employed are known as the phase wound और slip ring induction motor, slip ring induction motor कहा जाता है। This rotor is also cylindrical in shape, ये भी सिलिंड्रिकल होता है, लेकिन क्या इसमें, इसमें कंडक्टर्स नहीं होते, which consist of large number of stamping, large number of stamping use होती है, ठीक है। कंडक्टर्स बार्स की बजाय क्या होता है, लार्ज नंबर ऑफ स्टैम्पिंग्स यूज होती है। A number of semi close slots are punch at its outer periphery, semi close slots जो है उसमें पंच करते हैं, जैसे कि वहाँ पर कर रहे हैं ऐसे ही सेमी क्लोज स्लॉट्स यहाँ पर भी पंच करते हैं। A three phase insulated winding is placed in the slots, यानी थ्री फेज इंसुलेटेड वाइंडिंग जो है वो यहाँ पर स्लॉट में हम प्लेस करते हैं, ठीक है। The rotor is wound for the same number of poles as that of stator, जितने स्टेटर में नंबर ऑफ पोल्स रहेंगे उतने ही क्या होंगे रोटर के अंदर भी पोल्स रहेंगे। The rotor winding is connected in the star and it is remaining three terminals are connected to the slip ring, यानी जो इसके तीन टर्मिनल्स हैं वो किससे कनेक्टेड होते हैं, वो स्लिप रिंग से कनेक्टेड होते हैं और स्टार कनेक्टेड होते हैं। स्टार और डेल्टा आपने पढ़ा है, तो यहाँ पर स्टार कनेक्टेड यूज होते हैं। The rotor core is key to the shaft, similarly the slip rings are also key to the shaft but these are insulated from the shaft, उसको हम इंसुलेट कर देते हैं शाफ्ट से, ठीक है। In this case depending upon the requirement any external resistance can be added in the rotor, यहाँ पर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस ऐड किया जा सकता है। अब देखो हम जो पिछला वाला था लास्ट।
यहाँ पर हम रेजिस्टेंस इंक्रीज होने की बात कर रहे हैं, it increase the resistance, rotor resistance. और यहाँ पर हम एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की बात कर रहे हैं, यानी यहाँ पर हम एक्सटर्नल रेजिस्टेंस ऐड कर सकते हैं। तो ये रेजिस्टेंस क्यों ऐड कर रहे हैं हम रोटर को, इसका क्या बेनिफिट है, क्या एडवांटेज है, है ना। तो इसको हम आगे देखेंगे कि रेजिस्टेंस ज़्यादा होने से क्या फ़ायदा होता है, क्या एडवांटेज होगा यहाँ पर। अब देखो प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन पर आते हैं। जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर है उसका बेसिक प्रिंसिपल क्या है। सबसे मेन चीज़ तो ये है कि जो हमें सप्लाई देनी होती है वो सिर्फ स्टेटर को देते हैं, यहाँ पर रोटर को सप्लाई नहीं देते। ये इसका मेन एडवांटेज है। जो डीसी मोटर होता है, ठीक है, वहाँ पर क्या होता है, सप्लाई हमें दोनों को देनी होती है, फील्ड वाइंडिंग को भी सप्लाई देनी होती है और जो अंदर जो रोटर हो रहा है, रोटेट कर रहे हैं आर्मेचर वाइंडिंग, दोनों को ही सप्लाई देनी होती है। और सप्लाई को हमें एक्सटर्नल से, यानी एक्सटर्नल सोर्स से हम उसको सप्लाई देते हैं। तो रोटेटिंग पार्ट को सप्लाई देना थोड़ा सा टफ वर्क है, थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है और फिर वहाँ पर उसका जो मेंटेनेंस है वो कॉस्ट बढ़ जाती है, मेंटेनेंस कॉस्ट, क्योंकि एक पार्ट रोटेट हो रहा है तो उसको कनेक्ट आप कंटिन्यूसली क्या कर रहे हैं, सप्लाई दे रहे हैं। यहाँ पर सबसे मेन एडवांटेज यही है थ्री फेज इंडक्शन मोटर का कि जो सप्लाई दी जाती है वो केवल और केवल स्टेटर पार्ट को दी जाती है, जो कि अपने आप में स्टेशनरी है, तो वहाँ पर मेंटेनेंस अपने आप रिड्यूस हो जाएगा। जो अंदर का रोटेटिंग पार्ट है उसको सप्लाई नहीं दी जाती, तो फिर वो घूमता कैसे है। तो देखिए जो अंदर का जो रोटेटिंग पार्ट है उसको सप्लाई नहीं दी जाती, लेकिन आपने एक फिनोमिना पढ़ा है जिसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। जब हम स्टेटर को सप्लाई देते हैं तो वो स्टेटर की जो सप्लाई होती है अल्टरनेटिंग सप्लाई होती है, थ्री फेज अल्टरनेटिंग सप्लाई होती है। वो थ्री फेज अल्टरनेटिंग सप्लाई वहाँ पर क्या हो जाता है, एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर देती है जो कि अल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड होती है, और वो भी three phase alternating magnetic field होगी। अब वो three phase alternating magnetic field जब अंदर का जो रोटेटिंग पार्ट है उस रोटेटिंग कंडक्टर्स को क्रॉस करती है तो वहाँ इंड्यूस ईएमएफ हो जाता है, और जो इंड्यूस ईएमएफ वहाँ पर एक करंट इंड्यूस कर देता है जिसको हम इंड्यूस करंट कहते हैं। अब वो इंड्यूस करंट उस कंडक्टर में फ्लो होने लगता है, यानी जो रोटेटिंग जो रोटर है उसके जो कंडक्टर्स हैं उसको बिना सप्लाई दिए हमने उसके अंदर करंट फ्लो करा दिया। किसकी हेल्प से कराया? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की हेल्प से उस कंडक्टर में करंट फ्लो कराया, यानी कोई हमने बाहर से सप्लाई नहीं दी, हमने क्या किया, केवल स्टेटर को सप्लाई दी और स्टेटर के अंदर जो फील्ड वहाँ पर जनरेट हो रही है वो टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड है, अल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड है, और अल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जब इस रोटर के कंडक्टर को कट करेगी तो वहाँ पर क्या होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा और वो ईएमएफ उसके अंदर करंट फ्लो करा देगा जिसको हम इंड्यूस करंट कहते हैं। अब वो इंड्यूस करंट जब कंडक्टर के अंदर फ्लो होगी तो उसमें फोर्स अप्लाई होगा और वहाँ पर टॉर्क जनरेट हो जाएगा और वो रोटर क्या होगा, रोटेट करने लगता है, ठीक है।
देखिए यहाँ पर इसको देखते हैं। When three phase supply is given to the stator winding of a three phase wound induction motor, a revolving field is set up in the stator core. Revolving field यानी थ्री फेज, जो कि 120, 120, 120 के गैप से तीन फेज हैं 120 डिग्री से, तो वो रिवॉल्विंग फील्ड वहाँ पर एक जनरेट हो जाएगी। The resultant magnetic field set up by the stator core at any instant as per the supply sequence, let this field is rotating in the anti-clockwise direction synchronous speed ns. जो फील्ड है वो रोटेट हो रही है वहाँ पर किस कौन सी स्पीड से, N S speed, synchronous speed से हम इसको रोटेट करा रहे हैं revolutions per second. The revolving field is cut by the stationary rotor conductor. जो रिवॉल्विंग फील्ड है वो स्टेशनरी रोटर कंडक्टर को कट करती है। एक ईएमएफ इंड्यूस होता है इन द रोटर, और उस ईएमएफ इंड्यूस की वजह से क्या होता है, rotor conductor are short circuited. क्योंकि रोटर कंडक्टर शॉर्ट सर्किटेड है तो क्या होगा वहां पर current flow through the through them. अब उसमें करंट फ्लो होने लगता है, जैसा कि मैंने अभी बताया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की वजह से। A resultant field is set up by the rotor current carrying conductor, यानी रोटर के अंदर जो करंट फ्लो रहा है वो एक मैग्नेटिक फील्ड वहां पर प्रोड्यूस कर देंगे। अब देखो एक रिवॉल्विंग फील्ड यहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है स्टेटर के अंदर, और एक फील्ड किसके अंदर प्रोड्यूस हो जाएगी, रोटर के अंदर प्रोड्यूस हो जाएगी। This field try to come in line with the stator revolving field, यानी अब जो रो, रोटर है, रोटर की जो फील्ड है वो किसके अलाइन होना चाहती है, जो स्टेटर की जो रिवॉल्विंग फील्ड है उसी की स्पीड को अलाइन करना चाहती है। Due to which the electromagnetic torque develop and rotor start rotating. Rotor अब स्टार्ट कर देता है रोटेट करना इन द सेम डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में क्या होता है रिवॉल्विंग फील्ड स्टेटर की घूम रही है, रोटेट कर रही है, जिस स्पीड से कर रही है उसी स्पीड से उसी स्पीड को अचीव करने की कोशिश करता है, लेकिन उसको कर नहीं पाता। At the rotating speed N revolution per second, N revolution उससे थोड़ा सा कम स्पीड से ये रोटेट करती है जो रोटर की रिवॉल्विंग फील्ड हो जाती है। ठीक है, an induction motor can never run at the synchronous speed, यानी जो इंडक्शन मोटर है वो कभी भी सिंक्रोनस स्पीड से मूव नहीं करेगा, यानी जिस स्पीड से स्टेटर की फील्ड रोटेट कर रही है, जिसको हम सिंक्रोनस स्पीड कह रहे हैं, उस स्पीड से मोटर रन नहीं करता, उससे कम स्पीड पर ही मोटर रन करता है। ठीक है, it always run at a speed less than the synchronous speed, इसीलिए इसको हम एसिंक्रोनस मोटर कहते हैं, क्योंकि ये कभी भी सिंक्रोनस स्पीड अचीव नहीं करता, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, एसिंक्रोनस मोटर भी कहते हैं। प्रिंसिपल ऑफ ऑपरेशन सेम है। यहाँ पर क्या हो रहा है देखो, स्टेटर फील्ड है, ये स्टेटर फील्ड जनरेट कर रहा है जो कि ओमेगा एस से क्या हो रही है, रोटेट कर रही है। यानी यहाँ पर ये क्या कर रहा है, रोटर के अंदर जो रोटर कंडक्टर्स है वहाँ पर भी फील्ड जनरेट होगी। Rotor field at the same instant, जिस इंस्टेंट पर स्टेटर फील्ड है वहाँ पर ही क्या हो रहा है, rotor field at the same instant rotor field भी जनरेट हो रही है। और ये क्या है, स्टेटर फील्ड है, जो रोटर कंडक्टर को कट कर रही है और यहाँ पर रोटर फील्ड है। तो ये स्टेटर फील्ड और रोटर फील्ड जब दोनों इंटरेक्ट करते हैं, यहाँ पर स्टेटर फील्ड और ये रोटर फील्ड जब दोनों आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो क्या होगा, दोनों क्या होंगे, एक दूसरे के साथ क्या होगा, रोटेट करने की कोशिश करेंगे। अब स्टेटर फील्ड तो रोटेट हो ही रही है, तो रोटर फील्ड भी क्या होता है, उसी स्पीड को अचीव करने की कोशिश करती है, यानी इसमें एक टॉर्क डेवलप हो जाता है और ये रिजल्टेंट फील्ड जो है वो इस डायरेक्शन में ये टॉर्क प्रोड्यूस कर देती है। ठीक है, नेक्स्ट है स्लिप। इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्लिप, यानी स्लिप किसे कहते हैं। इन एन इंडक्शन मोटर, एक इंडक्शन मोटर में the speed of rotor is always less than the synchronous speed. जो रोटर की स्पीड है वो सिंक्रोनस स्पीड से कम होती है। रोटर की स्पीड, रोटर की स्पीड को एन से लिखेंगे, सिंक्रोनस स्पीड को एन एस से लिखेंगे। ठीक है, the difference between the speed of revolving field, यानी जो सिंक्रोनस स्पीड है उसका और जो रोटर की स्पीड है उन दोनों का जो डिफरेंस होता है उसी को हम क्या कहते हैं, स्लिप कहते हैं। Is called the slip. तो स्लिप को अगर जनरली अगर निकालें तो एन एस माइनस एन से निकालेंगे, फ्रैक्शन वैल्यू या परसेंटेज वैल्यू निकालेंगे तो N S minus N divide by N S into hundred, यानी परसेंटेज में अगर स्लिप निकालनी है तो सिंक्रोनस स्पीड में से रोटर स्पीड को माइनस करके सिंक्रोनस स्पीड से डिवाइड कर देंगे और मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड कर देंगे तो ये स्लिप आ जाएगा। ठीक है, स्लिप स्पीड अगर हमें निकालनी है तो एन एस माइनस एन करके हम स्लिप स्पीड निकाल सकते हैं। ठीक है, यानी सिंक्रोनस स्पीड में से रोटर की स्पीड को माइनस कर दें तो स्लिप स्पीड आ जाएगा। अगर स्लिप निकालनी है तो स्लिप स्पीड को हम किससे डिवाइड कर देते हैं, सिंक्रोनस स्पीड से डिवाइड कर देते हैं। यानी हम सिंपली लिख सकते हैं slip equals to, slip equals to, देखो स्लिप का फॉर्मूला है N S minus N divide by N S into hundred, यानी हमें अगर स्लिप स्पीड पता है, स्लिप स्पीड पता है, स्लिप स्पीड को किससे डिवाइड करेंगे, सिंक्रोनस स्पीड से, सिंक्रोनस स्पीड से एन एस से डिवाइड करेंगे तो ये स्लिप आ जाएगा। अब ये फ्रैक्शन वैल्यू आएगी, इसी को परसेंटेज में अगर फाइंड करना है तो इंटू हंड्रेड कर देंगे, यहाँ पर इंटू हंड्रेड, तो ये परसेंटेज में वैल्यू आ जाएगी स्लिप की। तो इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, slip equals to slip speed divide by synchronous speed into hundred. ये फॉर्मूला आप याद कर सकते हैं। अब स्लिप स्पीड क्या होती है, दोनों का डिफरेंस जो है वो स्लिप स्पीड होती है, N S minus N is the slip speed. Slip torque characteristics के बाद आता है slip torque characteristics. The slip play an important role in the operation of an induction motor. The difference between the rotor speed and synchronous speed of the flux determination, the rate at which the flux is cut by the rotor conductor and hence the magnetic magnitude of the induced EMF is directly proportional to the slip speed. यानी जो EMF induced का मैग्ने-, जो मैग्नीट्यूड है वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, directly proportional to the slip speed. यानी कि जो टॉर्क डेवलप होगा, greater the slip.
Greater the slip greater will be the induce EMF, यानी जितनी ज़्यादा स्लिप की वैल्यू होगी उतनी ही ज़्यादा इंड्यूस ईएमएफ होगा, और जब इंड्यूस ईएमएफ ज़्यादा होगा तो rotor current and hence large will be the torque develop, उतना ही ज़्यादा टॉर्क वहाँ पर प्रोड्यूस होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि जो टॉर्क डेवलप है वो स्लिप स्पीड के प्रोपोर्शनल है। आप देख सकते हैं इस इक्वेशन से torque develop is equal to K N S minus N, N S minus N is the slip speed, यानी torque developed is proportional to the slip speed. और अगर स्लिप की फॉर्म में लिखें तो टॉर्क डेवलप क्या हो जाएगा, K into N S into N S minus N divide by N S, यानी स्लिप की फॉर्म में भी इसको हम लिख सकते हैं T equals to K one S. K one यहाँ पर कांस्टेंट है, सिंक्रोनस स्पीड इंटू के को हम क्या रहे हैं, एक कांस्टेंट ले रहे हैं, ठीक है। Therefore the rotor speed at no load is very high and the slip is very small, ठीक है। When the motor is loaded greater torque is required to drive the load, therefore the slip increase and rotor speed decreases slightly. Thus it is seen that slip in an induction motor adjusts itself to such a value so as to meet the required driving torque. यानी जितनी ज़्यादा जो इसकी स्लिप है वो सेल्फ एडजस्टेबल है, जो रिक्वायर्ड टॉर्क है वो प्रोवाइड कराने के लिए, ठीक है। इसके बाद आता है frequency of rotor current. Rotor current की फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं, तो रोटर करंट की फ्रीक्वेंसी का डायरेक्ट फॉर्मूला है F R equals to N S minus N, N S minus N is the slip speed into P divide by one twenty, ठीक है। पी क्या है, number of poles divide by क्या करेंगे वन ट्वेंटी से, या इसको हम लिख सकते हैं स्लिप की फॉर्म में अगर लिखें तो स्लिप इंटू फ्रीक्वेंसी यहाँ पर क्या हो जाएगा, यानी जो फ्रीक्वेंसी है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या जाएगा, frequency of the rotor current. इस सप्लाई फ्रीक्वेंसी को अगर स्लिप से मल्टीप्लाई कर दें तो frequency of the rotor current हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन है इस पर बेस्ड स्लिप और इसके जो फ्रीक्वेंसी है इस पर बेस्ड क्वेश्चन है, ये आप एज ए होमवर्क करिए इन क्वेश्चंस को। इसके बाद आता है introduction to the single phase induction motor. अभी हमने पढ़ा थ्री फेज इंडक्शन मोटर, अब आया है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर। अब देखो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर क्या होता है। Three phase induction motor are invariably employed in the industry for bulk power conversion for electrical to from electrical to mechanical. यानी बल्क में अगर पावर कन्वर्जन करना है तो वहाँ पर हमें इंडस्ट्री में थ्री फेज का यूज़ करते हैं, लेकिन स्मॉल पावर कंजम्पशन के लिए हम स्मॉल पावर कन्वर्जन के लिए हम सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का यूज़ करते हैं। It is mostly use, these motor usually have output less than one horse power, one H P से कम की पावर आउटपुट पावर होती है, वन के डब्ल्यू और Hence are called fractional horse power और फ्रैक्शनल किलोवाट मोटर। इसको फ्रैक्शनल हॉर्स पावर या फ्रैक्शनल किलोवाट मोटर कहते हैं क्योंकि ये वन हॉर्स पावर से कम की वैल्यू का मोटर होता है, यानी लो लोड के लिए हम इसको यूज़ करते हैं, स्मॉल लोड के लिए। अब देखो AC single phase fractional kilowatt motor perform variety of services in the homes, offices, business. जो घरों में जो मोटर्स जनरली यूज़ होते हैं, जो एसी से चलते हैं, वो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर ही होते हैं। जैसे आपका जो फ़ैन है, सीलिंग फ़ैन है, वहाँ पर मोटर लगा हुआ है, वो एसी से चल रहा है और single phase AC induction motor की तरह काम कर रहा है। जो मशीन होती है, जो जैसे मिक्सर होता है, जूसर होता है, ग्राइंडर होता है, वहाँ पर जो यूज़ होती है उसमें भी सिंगल फेज इंडक्शन मोटर ही यूज़ होता है। Mixer grinder almost in all the domestic applicants appliances, यानी जो जितने भी डोमेस्टिक अप्लायंसेस हैं, जितने भी डोमेस्टिक होम एप्लीकेशंस हैं, वहाँ पर इसका यूज़ होता है। जैसे कि रेफ्रिजरेटर के अंदर जो कंप्रेसर में जो मोटर लगी रहती है कंप्रेसर के लिए, fans, ceiling fans, washing machine में भी इसी का यूज़ होता है, हेयर ड्रायर्स में भी इसका यूज़ होता है। ओनली वन फेज यानी single phase induction motor are employed, ठीक है। नेक्स्ट है single phase induction motor is very similar to a three phase squirrel cage induction motor. Single phase induction motor एक squirrel cage three phase induction motor के बहुत ज़्यादा सिमिलर होता है। कंस्ट्रक्शन आप देख सकते हैं सिमिलर है, जैसे कि हमने थ्री फेज में पढ़ा, वही तीन चीज़ें आउटर फ्रेम, स्टेटर कोर और स्टेटर वाइंडिंग होती है, और इसमें रोटर भी इसी तरह का होता है जो कि आप देख सकते हैं outer frame, stator core, stator winding same है बिल्कुल। के बाद रोटर होता है, रोटर भी सेम इसी तरह से होता है। Rotating part of the motor, squirrel cage rotor is use in the single phase induction motor. ये स्क्वायरल केज हमने थ्री फेज में भी देखा है और सिंगल फेज में भी रहता है, ठीक है। ये इसका स्क्वीइंग रहती है, वहाँ पर भी स्क्वीइंग थी, यहाँ पर भी squeeing of the rotor has the following advantages, वही सेम एडवांटेजेस यहाँ पर भी है जो थ्री फेज इंडक्शन मोटर में हो रही थी सिंगल फेज में भी। अब देखो डिफरेंस क्या है यहाँ पर, उसको देख लेते हैं। Usually single phase motor are built in fractional horse power and are called fractional horse power FHP या इसको FKW motor कहते हैं। These motor may be classified into the following categories. तीन कैटेगरीज में इसको क्लासीफाई करते हैं, split phase type, capacitor type, shaded pole type. अब ये जो टाइप है ये किस पर बेस्ड है? स्प्लिट फेज है, कैपेसिटर है या शेडेड पोल है, किस पर है? The field produced in a single phase induction motor can be explained by the double revolving field theory which is given below. ये डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी है जो कि फील्ड प्रोड्यूस होती है किसी भी सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में, वो double double revolving field theory पर बेस्ड है, ठीक है। इसका डिटेल्ड वीडियो अगर आपको देखना है तो मैंने इसको एक डिटेल वीडियो बना रखी है, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर की एक अलग से वीडियो बनाई है जिसमें डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आप उस वीडियो को जा करके देख सकते हैं, ठीक है। ये इसका फेजर डायग्राम है और ये वेव डायग्राम है डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी, ठीक है।
मेथड ऑफ स्टार्टिंग, अब देखिए जो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर होता है वो सेल्फ स्टार्टिंग नहीं होता, उसको स्टार्टिंग स्टार्ट करने के लिए क्या होता है, एक अलग से जो सर्किट है उसको हम यूज़ करते हैं, तो उसी के बेस पर इसको कैटेगराइज किया गया है, स्प्लिट फेज, कैपेसिटर मोटर या शेडेड पोल। जो हमने तीन कैटेगरीज बताई हैं वो इसके स्टार्टिंग के टाइप पर बताई गई हैं कि जो मेथड ऑफ स्टार्टिंग है कौन कौन से मेथड यहाँ पर यूज़ होते हैं। These motor are started by employing two phase motor action through the use of an auxiliary winding called the starting winding. यानी स्प्लिट फेज में एक ऑक्सिलरी वाइंडिंग यूज़ करते हैं जो स्टार्टिंग वाइंडिंग का काम करती है। तो स्टार्टिंग में ऑक्सिलरी वाइंडिंग कनेक्टेड होती है, कुछ देर बाद उसको हम रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा होता है कैपेसिटर, यानी हम एक कैपेसिटर लगा देते हैं। These motor are started by employing by two by two phase motor action through the use of an auxiliary winding with capacitor. यानी एक ऑक्सिलरी वाइंडिंग के साथ एक कैपेसिटर का यूज़ कर लेते हैं। जैसे कि आप फैन में देखते हैं, सीलिंग फैन में कैपेसिटर लगा होता है, तो अगर वो कैपेसिटर ना हो तो फैन क्या होगा, रोटेट नहीं होगा। अगर हम डायरेक्ट कनेक्शन कर देंगे विदाउट कैपेसिटर या उस कैपेसिटर को रिमूव करके हम फैन को चलाना चाहेंगे तो वो स्टार्ट नहीं हो पाएगा। लेकिन उसको अगर हम एक्सटर्नल मीन से उसको हिल, उसको क्या करें, उसको छड़ से घुमा दें या हाथ से उसको हल्का सा टॉर्क दे दें तो फिर वो घूमना स्टार्ट कर देगा। यानी स्टार्टिंग टॉर्क उसको प्रोवाइड करना होगा अगर कैपेसिटर नहीं लगाया है आपने सिंगल फेज इंडक्शन मोटर। तो कैपेसिटर वहाँ पर स्टार्टिंग का काम करता है, जो फैंस होते हैं सीलिंग फैंस वगैरह जहाँ कहीं भी। Shaded pole motors, these pole motors are started by the interaction of the field product produced by the shading band. जो शेडिंग बैंड है या शॉर्ट सर्किटिंग रिंग प्लेस्ड है उसके अंदर, उसकी हेल्प से वहाँ पर स्टार्टिंग प्रोड्यूस की जाती है। ये आप देख सकते हैं इसका डिटेल कंस्ट्रक्शन है, स्प्लिट फेज मोटर का है। यहाँ पर स्प्लिट फेज में क्या होता है, एक सेपरेटली जो एक तो मेन वाइंडिंग है, ये मेन वाइंडिंग है और एक स्टार्टिंग वाइंडिंग अलग से यूज़ की गई है। ये स्टार्टिंग वाइंडिंग जब कनेक्टेड होती है, जब इसको स्टार्ट करना होता है, एक बार जब मोटर स्टार्ट करना स्टार्ट स्टार्ट मतलब रोटेट करना स्टार्ट कर दे तो उसके बाद में हम इसको स्विच के हेल्प से रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा है कैपेसिटर मोटर, यानी इसके साथ में जो स्टार्टिंग ऑक्सिलरी वाइंडिंग है उसके साथ में एक कैपेसिटर भी अटैच होता है, तो ये <coughs> कैपेसिटर मोटर कहला कहलाता है। शेडेड पोल में क्या होता है, जो पोल है उसकी शेडिंग कर दी जाती है, शेडिंग बैंड यहाँ पर यूज़ होते हैं, जिससे कि क्या होता है, जो फील्ड होती है वो क्या होती है, उसको स्टार्टिंग टॉर्क प्रोवाइड कर देती है। It is the shaded pole motor. Applications देखिए सिंगल फेज के, सबसे ज़्यादा एप्लीकेशन सिंगल फेज के होम अप्लायंसेज में होते हैं, यानी single phase induction motor perform variety of services in the home office business, ठीक है, यानी सभी डोमेस्टिक अप्लायंसेज जो हैं उसमें इसका यूज़ होता है।
तो ये था हमारा आज का जो वीडियो था, जिसमें कि हमने unit four that is electrical machines, electrical machines की कंप्लीट स्टडी की है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको क्या करिए, लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में इसको शेयर कीजिए। जो एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जो कि हम यूनिट फाइव का वन शॉट वीडियो लेकर आएंगे। तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय।